शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें तो यूनियन लीडर के फैक्ट्री में काम नहीं करते चलो यह ऊच्छा मुठा और चलो यह से हम को कम देने वाद तू को तू माद बोल आप बोल तेहरी आप प्लेजिए प्लेट मुझे बात करें हरी सिंग कैसी बात कर रहे हैं यह हमारी चोटी मालिक होगा पने घर पे आप मजदूरा मैं उसको सीनियर हूँ अबात सही है लेकिन हरी सिंग फैक्ट्री में जुगा तेकर किसी की भी दिल को आग लग सकती है अच्छा दिल में आग लग रही है तो जाकर सुपरावाइसर बाता ना वो जो कहेंगा हम वो करेंगे आज कल वो पुराना जवाना नहीं है क चोटे नवाब बोलनेंगे और हम सब लोग गुलावों की तरह सर जुगांके बैठे रहेंगे जैसे काम चोड़ों की तो में मुह तोड़ दूगा सम्झेला तू जानता नहीं मुझे खाला क्या मुझे एक प्लीज एक प्लीज हरी सिंग देखो बात को यहीं रफात अफा बात रफात अबानी होने वाली और यहां पर वैस रख़ा होने वाला है और तू बी अमत बढ़ियों तू बीट मामत पढ़ियों समझ क्या आइं सॉरी हरी से कि मैं यहां से महीं हटूगा तुम समझतें क्या हो तुम यूनियलेटर हो इसका मतलब सब लोग तल दुने आजे, आजे प्लीज जा आजै, आजे practice आजे раз wine, आजे, आजे आजा nobody here. आजे. आझा आजे आजए, आजे Elliott. पोड जो प्लीज प्लीज अज़ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर मैंनल कर दो कर दो कर दो झाल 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 देश के प्रसिद और प्रतिश्चित उद्योग पती श्री विजय कपूर की तुमाम प्रोपर्टीज और फैक्ट्रीज तो पहले ही मौर्गेज थी आज कोट ने उनकी प्रोपर्टीज के निलामी के भी ओडर दे दिये हैं हमने कपूर इंडरस्ट्रीज के मैनेजिंग डिरेक्टर श्री विजय कपूर से उनकी प्रतिख्रिया जानने की कोशिश की लेकिन वो किसी भी प्रेस या मीडिया से बात नहीं कर रहे हैं मैं अनिरुत कामत स्टार न्यूज लूज इन दवाँ से तुम्हारी तबेत दुस धर जाएगी लेकिन उन सद्मों का तो कोई इलाज नहीं है जो तुम्हारे अपनोंने दोई दिये हैं सुनात हरिष्टे हैं इनसानों को एक दूसरे से जोड़त नहीं हैं प्रतिमों लेकिन मेरी अरिष्टान दुमजे हैं दुम्हारे जुम्हारी वेकिन झाल्टे हैं झाल झाल एक राजा है एक रानी है पास पैसा है और जवानी है और क्या जिन्देगानी है सब नसीबों की ये कहानी है तेरी चाहत की सब निशानी है और क्या जिन्देगानी है और क्या जिन्देगानी है घर है तो मंदिर तुम मेरे देवता हो मैंने रब से मांगी वही तुम दुआ हो कान हमें दुनिया में इतना प्यार देगा इतनी खुशी और ऐसा संसार देगा मुझे रहना है दिनी चरणों में उम्र माहों में यो बितानी है और क्या जिन्दगानी है और क्या जिन्दगानी है सब्सक्राव बहारों में खिला करते हैं ऐसे माबाप नसीबों से मिला करते हैं मैंने हर रोज दुआ मांगी है तेरी खातिर मेरा हर खाब बन गया है अफिकत आखिर इन रिश्टों को हम निभाएंगे अपनी फूजा भी आजमानी है और क्या जिंदगानी है एक राजा है एक रानी है तेरी चाहत की सब निशानी है सब नसीबों की ये कहानी है है करम उष्ट का महरबानी है और क्या जिंदगानी है और क्या जिंदगानी है और क्या जिंदगानी है और क्या जिंदगानी है किसी भी सफल इंडस्ट्री को चलाने के पीछे लेकिन चुकि मालिक जो है वो कंपनी का जिम्मेदार है जवाबदार है ऐसी परिस्थिती में अगर महीने में एक दिन वो मैनेश्मेंट और वर्कर्स की बैठक बुलाए जहां वो उनसे सीधे सीधे बात कर सके तो मालिक मैनेश्मेंट और वर्कर में एक रिष्टा काइम होता है पूरे इस्टैब्लिश्मेंट का एक संगटन होता है एक मस्बुक्त परिवार और जहां तक मेरी जानकारी है आज तक दुनिया के किसी भी परिवार में कभी कोई स्ट्राइक नहीं कुई स्ट्राइक्स का सिल्सिला ये सिक इंडस्ट्रीज का प्राबलम हमेशा हमेशा के लिए खत्म होचाएं लेडिन जनल्म जानल्म सिर्फ पाइब सिर्फ पाइब सिर्फ प्लीज अब अब युँ अंधर बटे थे नो जी यह सर् लगता है अमारी बातें आपको पसंद नहीं यहीं यहीं सर्फ सब लोग आपकी बातें सुन रहे थे लेकिन मैं आपकी अलफाज की गहरायों मैं को चुका था और जब तक मैं अपने आप में वापस लुटा तो ताली बजानी की रसमाद आएगी पूरी हो चुकी थी सर्फ आम सॉरी सर्फ सर्फ जिंदीकी बार मैंने सिर्फ आपको तस्वीर में देखा है मैं आपके आर्टिकल्स आपके इंट्रव्यूस मैं कलेक करता हूं सर्फ यह देखे ना सफ प्लीज यह देखी सर्फ मैं नाम क्या है आपका सर्फ रजश्पुरहित सर्फ मैंने दाटिक एकिया है लाबाद यूनुवरसिटी से है जीज़ जो यहां से आपने पड़ाए कि थी क्या काम कर रहें आज कार लाब सफिलाल तो तु इतना ही बदा सकता हूं कि मैं क्या करना चाहता हूं सब्सक्राइब अपने एक बलूबोते पर अपने बल्बूते पर घज़ वेलोग करना हमें जीए, घरस्ताइल की उन्हां आप्सक्टार्चाता, ढूए है यह यह बहुता है आप भुआराश्य से माराश्य टेक्स्टाल मिल्स की लिस्त अवर्क पर यह रहा है यह रही हुआ यह प्रोस्वर्ट एक जगा ंरो से फस गई हूं प्लीज प्लीज है व्यापार व्यवसाय और चार वर्ड का इसका अल्टरनिटिव चाहिए चार वर्ड रोजगार रोजगार राइटिवार रोजगार ओ नौ पापा पूरी डिक्शनरी चान मारू तो भी मुझे यह वर्ड ने मिलेगा क्लू बताओ हां हरा नौने मैं और सन्तिलिक मैं में ना जिए इस अधाल कि रोजगार प्लीज गारू जातऊ है Ben SUKA KNOW स्पार्ड एक मिन ठेना व्यार क्राईटि चार आपाउार कि प्लीजी नहीं नहीं लास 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 अरे राजिस्द प्रितिय का क्रॉसवर्ट कुनी साल्फ कर देते हैं, ये फाइल में जी देते हैं प्लाओ, जी हो कि सर आ, आइए आइए, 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 पापा ने भेजाया आपको, जी आइए, आइए बैठिये, थैंक यू, राजेश, क्रॉसवर्ट साल्फ करेंगे आप, ठीक है आपक आज खाली जगों को फिल करना बागी है, पहले वर्ड में दो आल्फेबिट आने चाहिए, दूसरे में तीन, तीसरे में चार, चौथे में पांच और पांचवे में छे, और हर वर्ड के आखिर में री लफ्ज का होना जरूरी है, री, शुरू करूँ, जी है, पहला क्लू औरत, नारी, गुड, दूसरा वर्ड है, छोटी गागर, गगरी, वेरी गुड, गवर्मेंट रिलेटेड या शासन संबंधी, सरकारी, आरे, एक्सिलेंट, एक्सिलेंट, परचून की शॉप चलाने वाला, दुकान दारी, हे, दात्स मावलेस, अब आखरी वर्ड, ऐसा न की कोई चीज ना हो, अंधेर नक्री, वाओ, यू और सिंपली अन्बिलीवबल, इतनी जल्दी सारे आंसर्स दे दिये, अरे, मैं तो समझती थी, कि इस दुनिया में मेरे डैडी से ज्यादा स्मार्ट और इंटेलिजिन्ट और कोई है ही नहीं, पर अब लगता है, तुम त कि एक बार उने देख ले, तो उनकी तरफ खिचता चलाता है, उनकी बाते को ये एक बार सुन ले, तो उनसे मिलने के बहाने ढूंता है, सच तो यह है प्रीती जी, कि मैं आपके डैडी को पूछता हूँ जब तुम मेरे पास नहीं होते, तो मेरा दिल नहीं लगता, और ज कि मैं ऐसी बात सोच भी सको, कपूर साब ने मुझ पर हैसान किया है, और उसका मैं ये सिला दून को, ताकि कल वो कहें ये जिस थाली में खाय उसी में छेट किया, ये क्या कह रहे हो, राजिश में, वो मेरे आदर्श हैं, मैं कोई भी ऐसा कान नहीं कर सकता, जिसे उनकी आ विजे बाबू, किसी खास महमान का इंतजार हो रहा है, एक न एक दिन तो बेटियों को घर जाना ही होता है, अज लड़के वाले आ रहे हैं, हमारी प्रीती को देखने आ रहे हैं, जीचा जी देखना, इधर रिष्टा पक्का हुआ, और उधर जड़ से शादी हुई, पर परिवार कौन सा है, खानदान कौन सा है, लड़का कौन है, मैं कम इन सर, गुद इवनिंग सर, यह ओफिस नहीं घर है, राजेश, और जब किसी महमान को खाने पर बुलाया जाता है, तो उसे अंदर आने की इजाज़त नहीं लेने पड़ती, पापा, आपको कैसे बदा चला, आपको कैसे बदा चला, आपके माता पिता, आपका घर, आपका खानदान, अब आपके घर से कोई क्यों नहीं आया, मैं अनात हूँ सर, घर, परिवर, खानदान, सब मैं ही हूँ, वही तो क्या हुआ, जब प्रतिमा और हमारी शादी हुई थी, तो हम दोनों के पास सिर्फ दो जोड़ी कपड़े थे, धीरे धीरे अपने बलबूते पर मैंने इतना जब रही मंगनी और वो रही शादी, एपसलूटली राइट, लेकिन देखो भाइब अजय के बेगार ये शादी नहीं हो सकती, बिलकुल, रजिश, अजय मेरा बेटा, थर्ड यर अपना फानल इटी सिमेश्टर कर वो चुटिया मना गए, जैसे ही चुटिया मना कर वो व दिल दिवाना ढूंदता है एक हसी लड़की दिल दिवाना धूंडता है एक हसी लड़की कौन है वो कौन है मैं जानता नहीं दिल दिवाना धूंडता है एक हसी लड़की दिल दिवाना ढोंडता है एक हसी लड़री पास आएगी एक दिन वो प्यार लाएगी एक दिन वो उसके माधे को चुम लोगा उसकी बाहों में जुम लोगा उसकी आँखों का मैं एक हसी खाब हूँ उससे मिलने को मैं कितना बेताब हूँ दिल दिवाना ढोंडता है एक हसी लड़री कौन है वो कौन है मैं जानता नहीं दिल दिवाना ढोंडता है एक हसी लड़री क्या बताओ वो है कैसा वो दिवाना भूब है सारे जुनिया से जुदा वो मेरा मैं भूब है छीरता हा वो में आकी वो गड़ा है मन चला मैं उसे हासिल करूँगी ये है मेरा फैसला कौन है वो कौन है मैं जानती नहीं ओ दिल दिवाना ढोंडता है एक हसी लड़का हसी नाम पता तेरा क्या नाम है मेरे नाम से तुझ को क्या काम है ओ मगरूर लड़की जरा थीर चल ऐ गुस्ताफ तू अपना दसा पदल यू आखे ना दिखा तू यू बाते ना बना तू मानेगी तू ना ऐसे देखे हैं तेरे जैसे तू लशे में चूर है मुझे को ऐसा लग रहा है तू बड़ी मजबूर है कौन है तू? कौन है तू? मैं जानता नहीं हो मैं जानता नहीं हो मैं अबीब अकेला हूँ कसम से बोल रहा हूँ मैं आप भी लगे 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 मेरी चोड़ी सी प्यारी सी काली बेर कर देड़ी प्यारी मुझे लगे वी बेर मळी आप एता जानो मैं बूश्याइगा मैं देखता बूश्याइगा मैं यहार नहीं बनलललल देख ओता शे मेरी पूर याथी बहन का दूलन बनने का वक्त ती जल्टिए कितने सुन्दर लिए अरे हातों मेंधी भी लग गए बगवान करेन हतेलियों में खोशियों का बंडार हमेशा मेंशा के लिए लिए थैंक्स भाईया पापा कहा है पापा मैं डूड़ लूँ आप यही रहा है नहीं सर फ्लीज सर यह फ्लैट गाड़ी नौकर चाकर हचानक बेवाजा मेरी दंख़ा इतनी बड़ा देना सर मुझ पर इतना मैरबान गिमत होई है कि मुझे लगे कि आप आप मुझ पर दया कर रहे हैं समय आपसे वाइदा करता हूं मैं प्रीती को बहुत खुश रखूँगा उसे पलकों मेर आदमी बनना चाहता हूं और अपने सिद्धानतों के साथ समझाता नहीं करना चाहता सर देखो राजिश कि अगर मैं प्रीती की शादी किसी बड़े खांदान में करता हूं तो मैं तो यहीं उमीद रखता कि वो उसे अपने घर में एक बेटी के समान रखें किया इसा परिवार का सदस्य बंदकर हमारी हजी खुशी हमारे दुख दर्द बाटते हुए भगवान मुझे अनात को इतनी खुश्य क्यों दे रहा है सर। माँ बाप भाई बहन रिष्टे ना थे यह सब बस कुछ लबसी थे मेरे लिए इनके माइने तक नहीं चानता था मैं सब मुझे यकीन नी आ रहा है कि इस जनम में मैं इन सब रिष्टों को पाराऊं सर। एए पापा वहाँ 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 राजी शयचा प्रिती के लड़का तो मिली ली सकता ना कम सकम इस दुनया में तो नी सकता बाइद वेए आप हमारी ममी पापा की पसंद हो प्रिती का प्यार हो और आज से हमारी यार हो एक दो कुछतो ही यार काम आपे है, ओए आपी आए डॉक्रसाम नवस्ते अंदर आए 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 आआए आए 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 आइ आए आअज आ आस्विए मेरे जबरे डर्थ मैं लगे यह जीजा जीनने में मुझे ऐसे काप पर लगा दिये जाम इंकार इंकार ओ मेरी जुम्मा कितना तर्साई कि देदेख टुम्मा क्या? मेरा मतलब है तु मेरी बॉपी है, तु मेरी नूरी है, तु मेरी जूली है ओ मेरी जान, तुझ पर ये दिल कुरुबाली, चलहट कामचोर, जंगली, जानवर, जलाद, कालिया, सड़क्छाप, मजनू, चांडाल, ऐ संग दिल सनम, सहेंगे हम तेरा हर सितम, सनम तेरी कसम, हम दिल दे चुके सनम, अरे गवार अनपड अनाड़ी, लोफर मवाली, पगलकणी का, सलमान देखता रहे गया, डेवगन एश्वरी ले गया, ना जी ना, ना तो ये संगम है जी, ना तो ये साजन है, ना ये रंगीला है, ना दिल तो पागल है, ना तो ये लब ट्राइंगल है, ये तो सीधी साध प्योर लब स्टोरी है, ही रांजा, शीरी परहाद, रोम्यो एंड जूलिएट, लट्डू एंड स्वीटी, अरे अकल के दुश्मन, ये जितने नाम तुमने गिना है न, इन में से किसकी शादी ने हुई, उपर से कोई जहर खाके मरा, कोई पथर खाके, माफ करना, मुझे दिल में कुछ-कुछ होता है, मैंने प्यार किया, प्यार जुकता नहीं, हम किसी से कम नहीं, मैं तुमारा राजा हिंदुस्तानी, दिलवाले दुलनियाद को ले जाएंगे, फिर, अरे, ये तो फिर फिर पेट की हुई है, सब सुपरेट फिम थीके नहीं, तो, आती क्या ठंडाला, जा, पहले जाके ठंडाला, ठंडा, आप सब लोग मेरी बेटी की शादी में शरीक हुए, मेहमान नवाजी की, इसके लिए मैं आप लोगों को धन्यवाद नहीं देना चाहूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि, आपका ये कर्ज मैं सिर्फ धन्यवाद बोलकर चुपता नहीं कर सकता हूं, सहाब, ये सब बोलकर, आप हमें अपने से दूर करना चाहते हैं, क्या आपके एहसार हम कभी भूल सकते हैं, क्या बात कर रहे हैं, सहाब, हम लोगों के परिवार में, जब किसी की भी बेटी की शादी होती है, तो माबाब तो सिर्फ कन्यादा का नहीं करते हैं, बाकी से जिम्न दारी तो हाप खुद अपने से पर ले लेते हैं, सहाब, आज हमारी बच्चीकी शादी के है, हमें अपने धरम पूरा कर ले लीजैसी साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्क्राय, नमस्क्राइए, नमस्करा कुछे और विजे बाबू हाँ देटी की शादी बहुत-बहुत मुबारक बहुत-बहुत शुक्रिया मेरी तो एक जिम्मेदारी आज पूरी हो जाएगी लेकिन आपके घर की जिम्मेदारी जो है वो अब भी भी बाकी है रेज कांग्राइचुलेशन्स बीजे बाबू थैंक यू थैं विजान और शौकत के साथ बेटी की शादी कर रहे हो बिस्नस कम्यूनिटी को तो जानते ही हो दोस्त कम और दुश्मन ज्यादा है अगर इस बात पर किसी की आँख खटक गई ना तो कभी भी मात देने की कोशिश करेगा तो देखो प्रिज जो आज तक हमें शत्रंज में अपिदिक उनमे बिस्नस में कर दोना है दुश्मनें सुस्त बाल तुम तुम यहां क्या कर रहे हूँ यही तो मैं जाना चाहता हूँ कि तुम यहां क्या कर रही हूँ मैं अपनी बेस्ट फ्रेंड की सिस्टर की शादी में आए हूँ तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड और उसकी सिस्टर मेरी बेस्ट सिस्टर था तुम जैसा जाहिल आत्मी, इतनी अच्छी खांदार में कैसे बेदा होगे? बगवान की मर्जी से. और वैसे भी जिसे तुम जाहिल कह रही हो, कभी तुमने खुद अपने आपको देखा है? कितनी खामिया है तुम में? मुझी तो कोई दिखाई नहीं देती. So let's count it. सबसे पहले, कितनी जिद्धी हो तुम. दूसरी, कितनी गुसैल हो. ओ, angry young woman. तीसरी, कितनी बद्दिमाग हो. चौथी, अपने बाप के पैसों की नुमाइश करने का पॉष्च है तुम है? और पाच भी, कपड़े पहनने की तो तमीज ही बिल्कुल नहीं. और तुम? तुमने कभी अपनी तरफ गौर किया है? खाम्याई खाम्याँ दिखाए देंगी. एक दो ज़रा पेश करेंगी. हाँ, तो गिनो. हाँ, बोलो. पहले तो तुम अपनी आपको बहुत ओवर्स्मार्ट समझते हो. चुकि मैं इंटेलिजेंट हूँ, ब्रिलेंट हूँ. वो तो मैं समझूँ गई. और वैसे भी, बेबकुफों को मैं ओवर्स्मार्ट ही नहीं. तुम ही लड़कियों से बात करने की तमीज नहीं. एक काम करते हैं. माइक पर अनौंस करवा देते हैं. इस बात का एक भी गवा मिला तो कसम से किसी भी लड़की से बात नहीं करूँ और जिंदेगी में. आपकी कसम. तुम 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 जरूरत से ज्यादा लंबे हूँ. विरासत में मिली मुझे. हरीड़ेटरी है. आगे बोलो अचा इस बार कुसे में मत बोला. बोलती हूँ बोलती हूँ. जरा मुझे सोचने का वाटता हूँ. I'm waiting. Just get out of here. पता नहीं अपने आपको क्या समझता है. कोई खामिया ही नहीं. He's just perfect. वो तो मैं हूँ. अरे यजानक तुम्हे क्या हो गया? तेरा भाई अपने आपको समझता क्या है? क्यों क्या हूँ? उसका दिमाग खराब हो गया है. कहता है मैं बहुत गुसेलू हूँ. I'm an angry young woman. वो तो तुम हो ही. देखो देखो, अब भी गुसा ही कर रही हो ना. और कहता है मैं बहुत जिद्धी हूँ. अपने इबाप का पैसा उडाने का शौक है मुझे. बद्दे मागू. कप्रे पेने की तमीज नहीं है मुझे. What does he think of himself? ऐसा का भाया ने? हाँ, बिलकुल. Oh my God. खमाल हो गया. Nisha, we're really old friends, right? Right. इसलिए तुम्हें बता रही हूँ. इतने सालों में, जो तुम्हारी कम्या मैंने आर्ज सक नहीं देखी. उन्होंने ना सिर्फ उन्हें पहचाना, बलकि तुम्हें बता भी दिया. He's amazing. वर्मालार्पन करें शंग सकी सुंदर चतुर गवाही मंगल चार गवन बाल मरालगत शुशुमांग अपार रोजे, पढ़ाई हो चुकी है. अब फ्यूचर के क्या प्लान से? कुछ ने इंफर्मेशन टेक्नोलजी में एंबीय किया है. सो इसता हुआ इटी का बिजन्स शुरू कर लो. यूँ आइटी का बिजन्स शुरू कर लो. हमारी गवर्मेंट से प्रमोर्मोंट भी कर रही हैंना? यूचर के बिजन्स शुरू के बात कर रहे हैं और वही बिजन्स शुरू करना चाहता है. बिजन्स शुरू करना चाहता है. बिजन्स के खिलाफ नहीं हूं लेकिन बिना किसी एक्सपिरेंस के जब कोई काम होता है तो मैं उसका सक्स विरोध करता हूं. पापा आइटी में वैसे एक्सपिरेंस की कोई ज़रूत नहीं होती और जब तक आदमी काम नहीं करेगा उसे एक्सपिरेंस कहां से होगा? एक्सप्रियन्स कि रिटी सिरुएट नर्सीशन लेने। एक गॉर्च बिस्ने समय होता हो डिसमें है। वेसला लेनी कि एक्षमता हु हुun एक्सप्रियन्स किताब मैं नहीं होता है। चोड़ीयनथ, अभए अजीकी उमर निग कर पहने की नहीं गई? आप उसे सूट वूट पहना रहें? यह थैंक यू थैंक यू थैंक यू हाई पापा प्रीती डीडी आपको कुछ नहीं बता हमारे अजे भाईया बहुत बड़ एक्षिणारी है अब अधास्टिक कॉन सी गेम के आप याप जल्दी से बताएं यह सब मुझे नहीं पता लेकिन हाँ आजकल अजे भाईया लड़कियों की खामिया निकाले माहिर हो गया है वही सहल यह ना निशा अजे भाईया ने उसके एक नहीं पाच-पाच डिफेक्स निकाले है यह तो बहुत बरी बात है खुशूरत लड़कियों की तारीफ की जाती उरकी खामिया दोड़ी ने निकाली जाती पापा मैं उसे इस लाइक बना रहा था कि आपके और ममी के सामने सलीके से खड़ी रह सके और चोटे बड़ों के बीच रिष्टों की पहचान होसे और यह यह तो बहुत अच्छा मुखा है इसके भी हाथ पीले करा दीजे अप थापर साब से इसकी शादी की बात क्यों नहीं हो सकता नहीं हो सकता नहीं हो सकता जीजाजी वो लड़की वाले है रिष्टे की बात करने के लिए वो इधार आएंगे वाट से यू मिस्टर आजे माम अब परिवार तो मौझूद है आज मुझे लग रहा है कि विजय कपूर का पेटा बोल रहा है कि अ कि कि अब बेटे वह वह तुमारी कुरसी है बेटे और इस बाब का सपना कि इस कुरसी पर बैठना और अपनी मेहनत से इस कुरसी पर बैठने के काबिना यह दो अलग अलग बाते हैं कि rade तुम चाहो तो अब कभी डाले नहीं कि इसलिए मेरा तो यही मश्वरा होगा कि तुम काम की बारीकों को समझो और इस कंपनी की एक-एक सेड़ी चड़कर वहां तक पहुंचो अगर तुम अपना कोई निजी बिजनेस बढ़ाना चाहते हो तो शौक से बढ़ाओ लेकिन इस कंपनी को समालना ठीक है पापा अब आप ही बताएए पहले कहां से काम शुरू करें अरे क्या लगा रख्या तूने है तेरे बियर मंगवाई दिना जल्दी जाके बियर लेकर आए लेकिन हरी सिंग जी मेरी मशीन चले में से बंद करके कैसे जा सकता हूँ अब तो नहीं चल रही तेरी मशीन रुख गई है जा बियर लेकर रहा अब जा मूँ क्या ताग रहा है अब ठंडी बियर लाई हो 16 17 17 हे बिग ब्रादर वाव भाया आपका जादू चल गया क्यों क्या हुआ यह वाव निशा तो बिलकुल बदल ही गई है गुसा करना तो उसे आता ही नहीं और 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 जिन किस चरिया का नाम है उसी तो मालूम तक नहीं सबसे बहत ही सलीके से तहजीब से बाते करना है रही है इन फाक्ट उसने तो अपना पहनावा भी बदल दिया है नो माइक्रो मिनीज नो हिपस्टर सिर्फ ट्रडिशनल इंडियन क्लोधिंग यानि की हिंदुस्तानी कपड़े सिर्फ चुरीदार कुरता सल्वार कमीज भाया वो इन कपड़ों में कमाल की खूबसूरत ल जो किरे तुम्हरे ला है ? से यह जब लाहे है ? यस, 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 बदा नही ज़स्टानी कोबसूरत लगरी है तुम् थेंक यू इसका क्रेडिट तो तुम्हें जाता है इसमें क्या है मेरी बातों का असर दोगा तुम पर देखो ना सेम सेम कलर अचाहता हूं अच्छा मैं मैं तुम से शादी करना चाहता हूं अजे अब जो कि में बदल चुकी हूं तो मैं अपने पास्ट की कोई भी चीज बहूली जाना चाहिए यहीं तो मैं तुम्हें संजाने है हूं कि तुम मेरे पास्ट याई मेरे गुजरे हूए कल का हिस्सा हूं इसलिए मैं तुम जैसे चीज को भूल्ना चाहती हूं मैं कोई phenomenon अभीट चीज नहीं हूं हूं अज तुम नहीं समझ रहे हूं now that I changes you know sweet Indian girl त तो तो तुम जो बोलो मैं हारूँ ओके फाइं अच्छा वो तो तुमसे बात भी नहीं करेगा देख नहीं रही हो कितनी लड़किया उसके सामने मंद्रा रही है तेखा यह तो यही आरहा है हाइम सुनिया आ थिंक यह गॉचिया थैंक्स किसंथा नहीं कि अब्लेग है थैंक्सार के मिघका थे उससे सबिस्वातों अपने बटें लड़की को बूल्या अपने डिलका हाल सुनाया ज़ड़की ने एज़ आज拜拜 एक लड़की को नहीं पता सका इतनी बडी यहां साम्डिए स 술णख बड़कीया ऑटाइग आर्षान अनुभाव अनुभाव मेरे बेटे कोश्य के बारे में क्या मालूम आज का चोकी कल जटाएं कहा से आजाएंगी जब तक जटाएं आएंगी घटाएं जा चुकी होंगी आजए एक परफेक्ट सल्यूशन तुम लड़कियों की आद्ते बदलने के एक इंस्टिट्यूट खो प्रिया तुमारे पास का नंबर है है मेरे कुद दोने को गप्प मारते है रानी बड़ों के बीच में बच्चे नहीं बोला करते चुप अर्जे भाहिया निशा का नंबर तो मेरे पास है और वो मैं आपको डायल करके जल्दी लाओ लेकिन बात तो आप ही को करनी पड़े अलो बोलो अजे आप मैं तुमसे मिलना चाहता हूं जू समझ लो बहुत जरूरी काम है कल तो मेरे पास बिल्कुल वक्त नहीं है क्योंकि मैं सुनील के साथ पिकनिक जा रही हूं कोई जगत होगी जा तुम जा रही हो अगर तुम हमें डिस्टर्ब नहीं करोगे तो बता देती हो ड्रीम वर्ड कि बाया जे क्या हुआ क्या हुआ वह किसी एक्टर सुनील के साथ ड्रीम वोल जा रहे हैं लेकिन मैं उधर जरूर जाओंगा और यह वां पर जाके पता क्या करेगा गोंपर नहीं नहीं मैं तुम सब को यह बता दूंगा कि मैं लड़किया भी बट सकता हूं और कंपनी भी चला सकता हूं कि मां तुम क्या करोगी है मामा के बिन्न तो पिकनिंग हो यह नहीं सकती अरे अगर मामा जाएंगे तो फिर मामी भी जाएगे इस वेटी अंती भी जाएगी कि यह मैं बोलने वालों मैंसे कोई नी जाने वाला क्योंकि हम सब पिक लिख जाने वाला ओके गाइस हम लोग ड्रीम बर्ल पहुंच गया है अभी यहां से महबद की जंग जीतने का आगास किया जाएगा आगाज नहीं आंत भांजा रॉंग साइड देख रहा है सामने देख वो तरी कभूतर के साथ कैसे प्याद से गुटर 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 कर रही है मामा जी भड़कता क्यों है अधुरों की तरह आगे बड़ उस हीरों को दो चार ब्लो बार उसके आगे बैठ जा अल्द बैस्ट कि अधुज मी में निश्या से बात करना चाहता है अफकोर्स हाँ बोलो अजी निश्या देखो अब तो हमारे जिंदेगी कलर भी मिल रहें एक दूसरे के साथ मैं सर्व यह कहना चाहता कि मुझ से अच्छा लड़का तुम्हें मिली नहीं सकता है काफी गुरूर है अपने कि मातकी कमी है मेरेपास हर चीज सो है मेरे पास हब बंगला डॉलाट गाड़ी सब कुछ सब कुछ साम्यल्ध पाइब कि सुद की कमी है यह इसे अँग है अजे मेनी सारी खामया तो तुम्हें लें आ प्लीस चेंज्ज अर्षि और दो जो निशा मेरी आप इस तो इस प्रेदी किने कर रहा है और देखो आर है उसे रिलाक्स मामी रिलाक्स अजवे भाहिया को निशा का दिल जीतना बहुत जरूरी आई वरना निशा भावी तो हमारी होगी जीतना बहुत तो और जैसी अजवे क्वाटने प्राइढ यह जीतना बहुत्त जीतना बहुते है वह अंड़ विदर रहा है पार में विदा लेक्टेश्य से अजीतना बहुता कर तो निशाट्र आपskथ जाएटना पारम्युषटना जीतना दिलिल थाड़क्यल अर्टना ब सुनिये अब हम सब एक गेम खेलेंगे फंटास्टिक क्रिकेश खेलते हैं फुटमॉल के लिए साथ कुंट्रोल यॉसल्फ येस मामा प्लीज कंट्रोल यॉसल्फ इस वेवरी सिंपल गेम यहां पर जितने भी जैंटलमन है यह उन लेडीज की तारीफ करेंगे जिन से उन्हे करता हूं सबसे पहले विजय बावु तारीफ करेंगे बावी की तारीफ करेंगे बावी की तारीफ करेंगे मेरी मैफिले मेरी बगान है, माइपिले मेरी प्रथिमा मेरी ऑरसू, मेरा आर्मान है बाइजिफ और फिष्टों की पहचान है अरे, बाइजिफ कम फिए र 내용 पड्लबुवल कॉटल मैं फिजू प्ड्यो पर्फिस निया पड़ेगी तुरियॅ है, बॉचू बे आप मेरी बारियां आप मेरी तारीफ करूंगा पद्बे में वहर को स्वीट सुईट सुईट अर्च किया है तेरे हातों के कंगन में दिल मेरा अठका तूट जाएगा जालम अगर रहीगी से ठक्या तो यह लो किसी ते किसी किसे मैं क्यों किस दूँ कि तारिफ की न तुमरे एप किसी कि तारिफ तरह अच्छा अरज बह्या आप किस की तारिफ तरेंगे इस तारिफ कि निश्या की अट पर अपकोस निश्यक्वी और जो जी देगा वो मेरे प्यार का हगतार होगा तो भाई हो जाओ शुरू फैसला भी हो जाएगा तेरी आखें जील जर्नो का है तुझ में चादू बस एक नजर देख कर तुझको मेरा तिल होता है बेगावू कोई कह जील कोई कह जर्ना कोई दिलरुबा तुझको मैं बे ख़ॉफ कह देता हूँ हसनका खुदा थुप कोई तिक नहीं सकता मेरे प्यार के सामने अओ Sunil that was wonderful thank you लमो इस तरह प्यार का इजहार नहीं होता जो दो कर दम साथ चले वो यार नहीं होता प्यार करने वाले काटों पे चलते हैं जो आजाए शोले तो शोलों में चलते हैं क्यों तुझे मेरे प्यार पर एथबार नहीं होता अगर दिलों में सच्चा प्यार नहीं होता तो यह दुनिया नहीं होती यह संसार नहीं होता वाव वाव थे बात तास हे जब खही पंग किस दिरका नहीं हां वह वह रीकिटिक सिरी लिसे, विडिक उतली ए जबहले मुकाबलाग खाम नहीं अब अब नहीं कर दिखाकता हूं अगर आपके आजय भाईया करके दिखा सकते तो चीज तो नहीं टूनकी ? यह कर सकता हूं, यह दैं साना यह रहे, प्रफॉर गॉआ मुत्र शुम रहे निल, यह भ्छा नटकर चीका है हवा कह रही है घटा कह रही है हसी ये नजारा है दिल ही ये समझे का दिल ही ये जाने का दिल का इशारा है हवा कह रही है घटा कह रही है हसी ये नजारा है दिल ही ये समझेगा दिल ही ये जाने का दिल का इशारा है मुहबत ने मुहबत को मुहबत से पुकारा है मुहबबत ने मुहबबत को मुहबबत से पुकारा है हवा कह रही है घता कह रही है हसे ये लगारा है दिल ही ये समझेगा दिल ही ये जानेगा दिल का इशारा है मुहबबत ने मुहबबत को मुहबबत से पुकारा है मोहबब से मेरी जो आखे मिली तो मोहबब में करने लगा जो देखी मोहबब की दीवानी की तो मोहबब पे मरने लगा मोहबब को तो चैन आए मेरी जा मोहबब की आउश में मुहबब से मिलके दिवाने रही ना मुहबब कभी होश में मेरा दूर मेरी जाब तू मेरा अर्मा मुझे तो तेरी खुबसूरत जवाँ इन अदाओं ने मारा है जरा पूछ मैंने बिना तेरे कैसे ये लमा गुजारा है मुहबब ने मुहबब को मुहबब से पुकारा है महबबत में महबबत को महबबत से पुकारा है महबबत महबबत तेरे दिल पे लिख दो महबबत मेरा नाम है महबबत से बढ़के नहीं काम कोई महबबत मेरा काम है महबबत को देखो महबबत को चाहो महबबत से बाते करो महबबत कभी दूर जाये जो मुझसे महबबत में आहे भरो ये वाड़ा तूटे ना ये दावन छूटे ना तेरा प्यार मज़को है जाने जहाँ जल जगी से भी प्यारा है तेरे रूप को मैंन जाने तमना जिगर में उतारा है महबत ने महबत को महबत से पुकारा है हवा कह रही है घटा कह रही है हसी ये नजारा है दिल ही समझेगा दिल ही जानेगा दिल का इशारा है महबत ने महबत को महबत से पुकारा है महबत में महबत को महबत से पुकारा है पुकारा है पुकारा है आरे तु क्या काम आमके चक्कर में पड़ गया अरे चलना अपने हरी सिंग के साथ बढ़ते हैं पत्ते उते खेलते हैं मजा करते हैं चलना यार, सही में चल चल कि क्या हो रहा है क्या हो रहला है एक रुपर पॉर्फ लेकंगे में ठेरे प्टता случаे रचाना बंकर यह फैक्टरी है जुआ कशना हमारे लिए प्टमकारी फैक्टरी और प्ट्ति Bluetooth याだनी कि यॉय फैक्टरी तुम्हें जुआ खिलनी के लिए पैड़ी यादि ट shepherd फेक्टरी जलाता है मजूर, मजूरों के उत्या यूणियन। पर मैहूज यूणियन का लिटर है। तो? यूणियन लिटर का फेक्टरी में काम नहीं करते? चलो, यह ताम जा मुठा और चलो यहां से. यह, हमको हुकम देने वादा तू कोण होता है तू मत बॉल, आप बॉल. तेरी आप। अजय प्लीज, मुझे बात आप प्लीज, हरी सिंग, कैसी बात कर रहे हो यह हमारे चोटी मालिक होगा अपने घर पे है, यहां पर मजदूरा मैं उसका सीनियर हूं। यहां पात सही है, लेकिन हरी सिंग, फैक्ट्री में जुगा तेकर किसी की भी दिल को आग सकती है, अच्छा, दिल में आग लग रही है, तो जाकर सुपरवाइदर को बता ना, वो जो कएगा हम वो करेंगे, आज कल वो पुराना जवाना नहीं है कि छोटे नवाब बोलने और हम सब लोग गुलावों की तरह सर जुगांके बैठे रहेंगे, जैसे काम चोरोगी तो में मुह तोड़ दूगा, समझे ला, तुछा नहीं मुझे, खाला क्यों है, एक मिन, अजय प्लीज, एक मिन, हरी सिंग, प्लीज, हरी सिंग, देखो, बात को यही रफात अफा कर तु बीटमा मत बढ़ियो, तु बीटमा मत बढ़ियो, समझ गया, इम सॉरी हरी सिंग, मैं यहां से नहीं हटोगा, तुम समझते क्या हो, तुम यूनियलेटर हो, इसका मतलब सब लोग तल दर चाटेगे, अब आस साले, तु घरचमाई का बढ़िया, आपने आपको इस फ आपको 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 आपक ाथने अबाथन.ाथने इनाटनाः से! कर दो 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 किसी पर हांते उठाएगा अचे प्ली सबस्क्राइगा अपनी मन मानी कर लगाई साइक मैंने तुमें फैक्टर शेखने के लिए बेज था सिखाने के यह पापा कोई बीस WIL अपने वर्क नों को साल्री काम करने के लिए यह तुम्हारे से दंत हो सकते हैं यायर। तो पूरी कंपणी जुआ के एजाज़त दे दीजिए आशेर्यyer कि हमारे यहां चार आद्मियों के चक्र व्यू में फंस कर चार हजार वर्कर काम करते हैं कि वर्कस के दिमाग में भर दिया जाता है कि यूयन के लोग उनकी खलाइ के बारे में और कुछ नहीं है नो जुन को कभी देखा तुम उन्हें एक जगाएं कठा करने के लिए चार कुद्टे रखने बढ़ते हैं मिस्जा आजय कपूर यह यह जो है यह वही है यानि की आपको इन सब चीजों के बारे में पता था यह और यह देखते हुए चांबते हुए हमें इसे अंदेखा करना हुए और इसकी वज़े यह है कि मैं यूनियन को अपनी जूते की नोख पर रखता हूं हरी सिंग ने जब राज्येश पर हमला किया है तो इसने वापस उसे नहीं मारा क्योंकि यह जानता है कि यह फैक्टर के हैद में नहीं होता लेकिन तुम अपनी जवाने के जोश में ह मैं बिजनस कम्यूनिटी में एक मजाग बन कर नहीं रहना चाहता है इसलिए मैं चाहता हूं कि तुम अभी इसी वक्त उस यूनियन लीडर के पास चाकर उसे माफिमा कूँ ठीक है पापा अरा मजदूरों के लिए मार भी खा सकता है हरी सिंह लेकिन मजदूरों को दवने नहीं देगा हाँ गुलाम थोड़ी है है आइम सॉरी अंगरेजी में कुछ बोला दिख्या है पर मने तो अंगरेजी आती नहीं अंगरेजी आती होती तो वरकर के होते हैं मने जर होते हैं तो भाई अभी जो बात आपने अंगरेजी में बोली अब उसी बात को आप मारे लिए इननी में बोल दो बोले बोले अरे बोल दो तुने मारी शर्ट पाड़ दी मारी पनियान पाड़ दी मैं नंगा कर दिया तो आज छोटे नवाब छोटी आवाद में को बोल रहे हो अरे उच्ची आवाद में बोले ना सब के सामने मैं ने कल इन पर हाथ उठाया यह मेरी मेरी गलती थी इसलिए मैं इनसे शमा माँगता हूँ पापा जी आज आपका हुकम मानकर जिन्दगी में पहली बार मैंने कलत आदमी के सामने अपना सर जुगाया है देखो इसमें गलती तुमारी थी फिर अपनी गलती पर माफी मंगने में तुमें कोई शर्मेंदगी नहीं होनी चाहिए पापा मैं जो अंदर गुटन महसूस कर रहा हूँ अंदर ये अंदर जल रहा हूँ ये मुझसे बरताश नहीं हो रहा हूँ माना कि आपका एक्सपीरिंस मुझसे ज्यादा है लेकिन आपके सोचने का और मेरे समझने का तरीका बिलकुल अलग है उसमें एक पीडी का अंतर आचुका है इसलिए मैंने फैसला किया है कि इंफर्मिशन टेक्नोलजी का बिजनस मैं अपने आप ही शुरू करूँगा और मैं जो बिजनस करना चाहता हूँ उसमें एक्सपीरिंस की जरूत नहीं होती एडुकेशन की जरूत होती है और पापा आइम आपाइड द्धार्टेड वालिफाइड परसट और आप प्रणी यह उसमें बिजनस कंपनी चलाने के लिए कहां है तुम्हें काबलेत तेखो पेटे नदी के किनारे बैठ करके तेरा नहीं जाता है अच्छा क्या है बुरा क्या है बिजनसमें कौं सथ है कौण गलत है यह जाने बगाएर बिजनस को तुम maj उनके साथ तो आछक्ल बड़ी पड़े बड़े ऑरे उसका भी हल है मेरे पास और मेरे साथ ज्यात्ती हुई वह आपने नहीं देखी पापा आप युनिन के साथ मिलकर वर्करों को चाहते हैं और मैं वर्करों का रिमोट कंड्रोल अपने हाथ में रखना चाहता हूं शाहिड यहीं फरक है आपके और मेरी सोच में ah कि यह तेखने cela कि मिली । इसका मतलब है मैं यह उमीज हूद जोड़ दूं कि आप मेरे बिजनस में मेरी मदद करेंगी जिजा जी जिजा जी कहा है आप जिजा जिजा जी हमारी इजद में टीवे मिलगी हम अरबाद हो गए जिजा जी लोग आप इनापर थुक रहे हैं मामा जी सर बहुत बिजी है क्या बात है मुझे बताइए राजेश आज अजन हमें कहीं का नहीं रखा एक बार पुड़ो प मताइग सिर ब कानों तक नहीं पैंचिती चेह जाए ये क्या मैशेर विजार बना है फेलाइए जिजा जाजए महें मशेर की डि Zustική बीत डर्भाइं इसे में गहर एक बात है जी कि यह सब कितने रुपे चाहिए तुम्हें एक करोड़ दो करोड़ पांच करोड़ दस करोड़ और चाहिए यह लोग चेक्बुक लुकिस पर रखम और ले जा लेकिन दुबारा बाजार से रुपे उठाने की घलती कभी मत करना चाहिए आज यह पैसे आप इसलिए दे रहे हम ताक्य बाजार में आपकी जिजद बनी रही है अपका नाम बना रहे हैं अपने बेटे से जयादा अपको अपने Рुटवे से प्यार है उसकी फिकर जयादा करते हैं आप और वैसे भी नफरत से फैकिवे पैसे तो मैं जिन्दगी में किसी से ना लो पापा ये चेकबू वापस ले लीजे ठीक है आजी बाप का नाम तो तुमने वैसे ही बाजार में उचाल रखा है कल अगर तुम उसे गिर्वी पी रख दोगे तो मैं तुम्हें कुछ ने कहूँ कूँ अजय देखो सर को बहुत दुख पहुंचा है मैं तुम्ही ये सब इसलिए समझा रहा हूँ क्यूंकि मैं तुमसे बढ़ा हूँ सर के दियोए पैसे कबूल कर लो प्लीज प्राजेश जिस लीव में अलोर प्लीज अचे अचे वहुंडिया तुम मुझे देतो मैं उन्हें मार्केट में वापस लॉटा देता हूँ और वैसे भी घर के पैसे अपने बिजनेस में लगाने में कौन सी श्र्म है राजेश जस लीव में अचे खर के पैसों पर ब्याज नहीं लगता नफान नुकसान ये सब चीजे घर पे पड़ी रहती हैं बाहर वालों को बात करने का मौका नहीं मिलता राजेश बस अखेला चोड़ तो मुझे नो नो अचे मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ूंग तुम सर की बात मान लो प्लीज जिस गे आट अवियर गे आट गे आट अवियर ज़ले जब यहासे क्या बात है प्रिटी तुम लोग नहीं जा रहे हैं हम लोगी घर छोड़कर जा रहे हैं पापा क्यों जिस घर में मेरे पती की इज़त ना हो उस घर में मैं बोज़ बनकर नहीं रहना चाहती यह जहां रखेंगे जैसे रखेंगे मैं जी लूँगी और जिलत की जिन्दगी जीने से बहतर इंसान दुख और परिशानियों के साथ इज़त की जिए जिए पच्बन से आप विखने पिजित की है तुम्हारे बदी के साथ? प्रीधी प्रीधी और कुछ मत कहना, प्लीज लेगा प्रीधी तुम्हें मेरे सर किस अगंद है सच्छत बताव क्या हुआ है अजे ने ने को घर से निकल जाने का हुकम दिया है अजे अजे आज को ने बोलेगा हमारे बीच मैं अभी जिन्दा हूँ आजए मेरी सांसे अभी चल रही है किसने तुम्हे अधिकार दिये का तुम राजेश को घर से निकल जाने का हुकम दो मैंने इसे कोई हुकम ने दिया पापा मैंने सिर्फ इसे अपने पास से जाने के लिए का था अगर तुम कुछ बोलने की हिमत रखते हो तो उसे कबूल करने का भी जर्फ रखो तुम अपने बाप के खौफ से जूट बोल रहा हूँ पापा मैं आपकी इज़त करता हूँ डरता नहीं हूँ हाँ यह ज़रूर है कि आज आपको मेरी सचाई पर चकोने लगा है जूट को सच करने के लिए तुम कुछ भी कर सकते हूँ क्योंकि तुम बॉख लाइप वह हूँ और क्योंकि तुम अपने बॉख लाहट मुझ पर नहीं निकाल सके इसलिए उसका उवान तुमने राजेश पर निकाल दी है मैं जिंदगी में फ्रस्ट्रेट हो चुका हूँ ऐसा सोचना आपका बिल्कुल गलत है पापा मैं एक पड़ा लिखा इंसान हूँ और हर प्राब्लम का सलुशन ढूंड सकता हूँ मैं फ्रस्ट्रेट नहीं होंगा आप मेरा यकीन कीजिए तुम्हें खुद पर यकीन है यही तुमारी गलत फ्हाम ही आज़ा तुम क्या समझते हो कि तुमारे यकीन और काबलेत की वज़े से मार्किर तुम्हें ढेर सारे पैसे उठा करके देदेता है पैसा नहीं देता जिसे वह पैचांतन हो और तुम्हारी पैचान यह है कि तुम विजय कपूर के पेटे हो इस एक गुर की वज़े से मार्किर तुम्हें इतने सारे रुपए देता है क्योंकि वह जानता है कि अगर तुम जूत मीना दे सके तो विजय कपूर अपने आपको पेच कर मूप तक चुक्ता कर देगा पापाजीम आपके अंदर इतना अहंकार क्यों भरा हुआ है आपको ऐसा क्यों लगता है जो दुनिया वाले सासे ले रही है वो आपकी बदालत से है देखो बेटे बेटा जब जवान हो जाता है तो वो अपने बाप के स्वाभिमान को अभिमान समझने लगता और बाप बाप को अपने बेटे के सिन एक्सपीरिंस पर बड़ा अधरा साता है मुझे अपने नौलिज के लिए घरवालों की सर्टिफिकेट की ज़रूत नहीं है जब सोच में एक पीडी का अंतर आ जाए तो दोनों को अपने रास्ते अलग-अलग कर लेने चाहिए अगर तुम्हें अपने रास्ते पर जाना है तो जाओ लेकर अपने बल्मूते पर जाओंगा मैं जाओंगा जाओंगा ज़रूर जाओंगा प्लीज अचे सारे जगरे की जड़ तो मैं हूँ प्लीज और कुछ मत बोलो कुछ मत बोलो तो बोलने तो इसे राजेश, आज अपने सारे लिहाद भूल चुका है, आप मुझे बोलने पर मजबूर कर रहे हैं, बादी, और मार्केट से रुपिया उठाने के लिए भी मैंने तुम्हें मजबूर किया था, आपके मना करने के बाद मेरे पास और कोई रास्ता रहता नह तुमारी काबलbles अगर मुझे शक होता तो गुपनी की बाद्रर तुमारे जातों में दे देता और आज तुम मेरे सामने कड़े हो, चारे मुझरह की चेर मुझे नहीं पूछ रहे हो, कि मुझे तुमारी काबली पर शक है, पापा! मुझे की जिता तो नहीं रहे कि आपने मेरे लिए क्या क्या किया शॉक तचे तो मैं ऐसा सोच पर कैसे सकते हूं एक बाप अपने बेठे को जिताएगा कि उसने उसके लिए क्या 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 शॉक एफ शॉक इंट शॉक आपका मतलब अजए एक मिरन मुझे बात करने तो तफ्राजेश मेरा मक्सद तुम्हें गिराने करने था वह गल्ति से मेरा हाथ लगया लगया आप शॉरी आजेश कोई पापा प्लीज आप अपनाराज मत होए यह सब अंजाने में हुआ है अजय ने जानबुच का धक्का नहीं दिया है मैं अपने बेटों को अच्छी तरह से जानती हूं वो ऐसे गलतिक अभी करें नहीं सकता प्लीज अजय ने राजेश को नहीं मुझे दिया है यह ठोकर उसे नहीं मारी है मुझे मारी है यह घर मेरा है इस घर में बोले हुए मेरे हर अलवाज कारून के बड़ापर है और मैं अजय को इस समय होकम देता हूं कि वो गर जोड़का चला जाए अजय क्या कर रहा है तो तेरे पापा ने अगर गुसे में आकर एक बत कह दी तुने उसे दिल से लगा लिया और घर चल के जा रहा है ममा अपने सुनानी पापा ने क्या का कहते ही यह घर उनका है उनके जुबान से निकलो हर लवस इस घर का कानून है और कानून को तोड़ने वाला गुनिगार होता है जो ना मैं आपकी नजरों में बनना चाहता है और ना पापा की अजय अजय प्लीज रुक चाओ अजय जाने दो इसे बाप और बेटे का रिष्था पानी की तरह होता है आज ही अलग हुए है कल वापिस मिलकर एक होता ही है कि मैंने तुमसे प्यार किया है तुमारी हैस्यत से नहीं और नहीं तुम्हारे परिवार से कि मेरे साथ चलो डाडी हमें सही रास्ता बताएंगे अजय नहीं मैं कैसे आदमी के हाथ में अपनी बेटी का हाथ कभी नहीं दे सकता जिस आदमी को उसके ही परिवार ने बेदखल कर दिया बहले ही मेरे परिवार ने मुझे घर से बेदखल कर दिया हो लेकिन मैं अपने परिवार को कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होने तूंगा नहीं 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 ना मैं तुम्हारे साथ कोई तालोक रखना चाहता हूं और नहीं अपनी बेटी का कोई संबंध तुमसे जोड़ूगा तुम जा सकते हूँ कि दादी मैंने आपके हर फैसले की इसत की उसे माना और जब मैंने अपनी जिन्दीगी का सबसे एहम फैसला किया मैंने उमीद की थी कि आप मेरे फैसले से रजामंद होगी पर आपने मेरी महबत की बेज़िती की और यह मैं बर्दाश नहीं कर सकती मैं अजय के साथ अपना घर पसाने जा रही हूं पिता की कन्यादान की घर से मैं आपको कभी मुक्त नहीं करूंगी मैं तूटके सरम ऐसे ही तुझे जाओंगी तिरी आखों से कभी दूर नहीं जाओंगी कसम है तुझे को मेरे साजन महबत की मैं साथ भेरों के साथ वचन निभांगी तुझे प्यार से देखने वाला तुझे अपना समझने वाला एक दिल है एक दिल ही तो है मेरा दिल है, मेरा दिल ही तो है तुझे प्यार से देखने वाला तुझे अपना समझने वाला मेरा दिल है, मेरा दिल है, मेरा दिल ही तो है तुझे अपना समझने वाला मेरा दिल ही तुझे अपना दिल है ते लिए शब को मेरा दिल भर छोड़ की आई रस्मों के खस्मों के सारे बंदन तोड़के आई देखो मैं तु देखो सुने यार को जब पलके उठाओं सिंदेगी बना के मेरी जान को मैं सासों में बसाओं तेरे इश्क में डूबने वाला तुझे तर पल डूबने वाला एक दिल है, एक दिल है, एक दिल ही दो है मेरा दिल है, मेरा दिल है, मेरा दिल ही दो है आज तेरी सुनी सुनी मांकों मैं तारों से भर दूँ सचनी दिवानी सारी लब मैं तेरे नाम कर दूँ सारी दुनिया को मैं तो भूल बैठी बाहूं में आके ऐसा लगा सब कुछ पालिया है तेरा प्यार पाके तेरे ख्वाब सजाने वाला तेरी दुनिया बसाने वाला एक दिल है एक दिल है एक दिल है एक दिल ही तो है मेरा दिल है, मेरा दिल है, हाँ दिल है तो है तुझे प्यार से देखने वाला, तुझे अपना समझने वाला मेरा दिल है, मेरा दिल है, हाँ दिल ही तो है इक दिल है, मेरा दिल है, हाँ दिल ही तो है Sir, Sir, काफी दिनों से आप आफिस नहीं है बहुत सारा काम पेंडिंग पढ़ा है, Sir इसलिए मैं ये काकसाद आपके दसकत के लिए घर ले आइसा राजिश निनों मेरी तवियत कुछ ठीक नहीं रहती उपर से कुछ दिनों में प्रिया की शादी है शादी वे हमें पचासो काम होते हैं, वो भी तुम मुझे देखने है Thank you, Sir Sir, आपका साथ देने के लिए आपको मजबूत कंदों की जरूत है, Sir आप अजे को वापस क्यों नहीं बुला लेते, Sir क्या प्रिया की शादी भी तेया हो गए? हाँ, आजाएगा, तुखार आएगा, सब ठीक हो जाएगा इतना बड़ा फैसला हुआ, और मुझे गरवालों ने बताया तक नहीं क्या मैं इतना गहर हूं, तुई बता, मैं इतना गहर हूं क्या? नहीं आजाएग, दरहसल सब कुछ बहुत जल्दी में हुआ तुघर आएगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा तो ये बात अपने दिल पे मतले ये देख शादी का काड, देखना देखना आजे पापा, आपने मेरा नाम था काड में नी डाला आयम बयं भान्य धन्या दिकनांग श्चवानि वेशं प्रग्रहं ज़्या बामा गमाया मीर्त दात्वधियं जगाते कन्यावतनु तत्त्तं नासे वनिया परिजिजाया त्वया भवे भवनिका मनिश्वा पामा गमाया मीर्त दात्वधियं जगाते कन्यावतनु छावतनु परिश्ट्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्त्तृ झाल झाल कारि लूओ अजया मेरी चुदी शुदी शुदी मेरी प्यारीसी प्याँ, याँ, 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 याँ जब से एक रिक्वेस्ट थी, जब से हमारी शादी विया, मैं प्रीती को कहीं खुमाने नहीं ले किया, तो मैंने सोचा कि अगर मैं प्रीती को कहीं खुमाने ले जाओ तो वो खुश हो जाएगी तुम जब जाना चाहते हो जहां जाना चाहते हो बस प्रोग्राम बता देनों दरहसल हम दोनों ने सोचा कि हमाज शाम कोई निकलेंगे लेकिन कल सुबर एक बहुत इंपॉर्टन बि रिस्पॉंसिबिलिटी के साथ संभाली है लेकिन मेरा मश्वरा ये है कि अब गुस्से को थूख कर अजय को वापस पुला ले है यप सब वो लोग आ गए या संदमिन और ये राज़िश मुझसे कही रहा था कि बिजनिस के बारे में आप लोग मुझसे कुछ ये नोटीस है कबूर साथ हमारी कंपनी से सिक्योर्टी के अगेंज जो आपने पचास करोड पर लिए हैं हम वो आपस वापस मांगने आए हैं बैंक के ओडीस और लिमिट्स तो छोड़िये आपने चेक पर चेक बाउंस करवा कर अपने साथ-साथ हमारी रेपुटिशन वे बिगाड़ दी है ये आपके फैक्ट्रियों मकानों के पेपर्स हैं जो की प्लेज किये वह हैं अब इन्हें लिक्विडेट कड़ा कर ही हमारा करदा वसूल हो सकता है इतनी बड़ी डिसप्शन इतना बड़ा दोगा देकर आपने पूरे फैनेंशल मार्केट में हल्चल मचा दी है इट्स ओवर यूर फिनिस्ट मिस्टर फिचे कपूर मेरी जिन्दगी में सिर्फ एक ही मकसद था एक बड़ा तौलतमंद इंसान बनना मैं कितना भी कमाले था सिर्फ एक मिर्लकला जिन्दगी जी रहा होता जो करोड़ों लोग करते हैं इसलिए मैंने बहुत सोच समझ कर अपना निशाना बनाया मिस्टर विजे कपूर को उनक विश्वास जीत करों के ऑफिस में दाखिर हो वहां मुझे पता चला कि उनकी सबसी बड़ी कमजोरी है उनकी बेटी प्रीती प्रीती के सामने मैंने अपने आपको इस तरह पेश किया कि उसे मुझसे प्यार हो गया अब मेरा रास्ता उनके ऑफिस से उनके घर की तरफ मु मेरे मकसद के बीच सबसे बड़ी दीवार मिस्टर विजे कपूर का बेटा आजे लेकिन पहले ही दिन बाप बेटे की बातचीत से मैं यह समझ गया कि दोनों का जिंदगी में चलने का तरीका बिलकुल लालग है उसके बाद मैंने अपना दूसरा खेल खेला जब विजे अपने बेटे को फैक्टरी में एक्सपीरिंस के लिए फेजा था हरी सिंग अपने बेहनों को पिटते वे कौन सा साला देख सब्सक्राइब अजे ने घुसे में आकर हरी सिंग की बहुत दूलाएगी और यह बदमाश चुपचाप मार खाता गया बात में इसने फैक्टरी बास इसके बाद क्या हुआ बाप बेटे के बीच थर्मियुट शुरू हुआ अजे ने अपना खुद का बिजनस शुरू करने के लिए अपने बाप से पैसे मांगे उन्होंने देने से इंकार कर दिया तो अजे ने जोश में आकर मार्किट से हुंडियों पैसाइन करके प अपने बेटे से मू मांगी रकम वापस देनी की पेशकश की और फिर हम तो वहाँ जले पर नमक छिड़कने के लिए तैयारी थे मैंने अजे को इतना उक्साया उसे इतना मजबूर कर दिया कि उसने मुझे सिर्फ बहां से जाने को कहा मैं फृरीधी के पास चलागयां बेहन के घर में भाई कुता होता है और ससुर के घर में जवाँ खुता होता है बीटा-बीटा होता है और कुता-खुता होता है मैंने फृरीधी को इतना बढ़काया हूं कि उसने उसी वक्त घर छोड़ने का फैसला कर लियो अब मिस्टर विजे कपूर जो पहले से जखनी शेर की तरह क्रोध में बैठे हुए थे हमारा घर छोड़ की जाना उनके जखमों को कुरेतनी के पराबर हो गया आखरी बार बाप बेटे की भी जगड़ा हुआ जिसमें अंजाने में अजे का धक्का मुझे लगे और मैं जानबूच कर दूर जाकर गिरा इसी बात पर विजे एक कपूर ने अपने बेटे को घर से बाहर निकाल दिया यह मेरी दूसरी चीत थी अब मुझे यह देखना था कि वाप पस बाप बेटे कभी न मिल सके यह मौका मुझे प्रिया की शादी पर में जब मैंने जान पूछ कर सिर्फ एक काड़े सा छपवाया जिसमें अजे का नाम नहीं था फिर मौका देखकर जब मिस्टर विजे कपूर अपने लाडले की याद में खोए हुए थे मैंन कागजातों के बीच अपने नाम की एक पावर फटॉनी रखकर उनसे साइन करवा दी अब शुरू हुआ बरबादी का तौर मैंने उनकी सारी जाइदाद उनकी फैक्टरी और उनका बंगला गिर्वी रंग दिया लेकिन आदे दांपर कागजातों पर पूरी कीमत लिखी मिस्टर विजे कपूर रिष्टे निभानी की फिरात में कंगाल होगी और मैं रिष्टों का सहारा लेकर एक कामियाब बिसनस में नट के ख़ट यह अदालत डलाल फानेंसर्स को मिस्टर विजे कपूर का बंगला फैक्टरी और उनकी तमाम जैदात की निलामी करके अपनी रकम वसूलने का हुक्म देती है कल तलक जो सच था वो बन गया फसान तिनका तिनका बिखरा लुटा वो आशियान पल में बन गई सारे अपने बेगाने याद बहुत आते हैं गुजरे जमाने बस तबाही है गम के साए है सुने आखां में सिर्फ पानी है और क्या जिंदगानी है और क्या जिंदगानी है और क्यानी है प्याद बन गई आते हैं प्याओ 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 झाल झाल पापा माँ माँ ये घर में पापा की हिस्ट है इस घर को मैं दिला मोने नहीं दूँगा कभी नहीं दूगा कभी नहीं दूगा कर नहीं कर दिल्यव मैं तेरा हो चुका हो तू मेरी हो चुकी है तू मेरी नजरों में दिवानी खो चुकी है कर ले मेरा यकीन दिवाना मैं दिवाना मैं तेरा हो दिवाना दिवाना मैं दिवाना मैं तेरा हो दिवाना दिल लगाने की सजा तो न रोगे तुम मुच्छ को चाहत में दातों न दोगे तुम मुझे है तेरी आरजु मुझे है तेरी जुस्तजु मुझे है तुम से प्यार यू करके मुझे से आशकी पदलना जाना तुम कभी कसम दो मुझे को यार है यू हसा के फिर रुला तो न दोगे तुम दिल लगाने की सजा तो न दोगे तुम मैं तेरा हो चुका हूँ तु मेरी हो चुकी है तु मेरी नजरों में दिवानी खुचुकी है कर ले मेरा यकीन दिवाना मैं दिवाना मैं तेरा हो दिवाना दिवाना मैं दिवाना मैं तेरा हो दिवाना कर दो दिवाना कर दो कर दो कर दो हैं दिल में तेरी धड़कन लबों पे तेरा नाम है तू मेरी प्यास है तेरे दा मन से छूट के दिखर ना जाओ डूट के तू मेरी आस है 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 हाँ मेरी दुनिया को मिटा तो न दोगे तुम मैं तेरा हो चुका हो तू मेरी हो चुकी है तू मेरी नजरों में दिवानी खो चुकी है कर ले मेरा यकी दिवाना मैं दिवाना मैं तेरा हो दिवाना दिवाना मैं दिवाना मैं तेरा हो दिवाना क्या हुआ आजी आज इतनी देर से लोटे हूं मैं घबरा गई थी कुछ नहीं जरा घर चला गया था कौन से घर अपने घर अपने ममी पापा के पास और मैं तुमने इतना बड़ा फैसला अपनी मर्जी से कर लिया मुझे अपने घर जाने के लिए किसी की इजासत की जरूत नहीं है है अजी है उस वक्त कहां थे ये लोग जब तुम्हें अपने घर से बाहर निकाल दिया गया था उस वक्त कहां थे ये लोग जब तुम अंदर से बिखार गए थे और तुम्हें संभालने के लिए किसी अपने की जरूत थी बताओ अजी बताओ तब कोई संभालने नहीं आया ये अचानक उनके दिल में तुम्हार लिए हमदर्दी कहां से जाग उठी अज़ा निशा उनके हालात बच से बत्तर हो चुकी है मेरे पापा बिमार है उनकी फैक्टरी उनका घर निलामी पर है और इस हालात में उन्हें कभी नहीं जोड़ सकता अब यही मेरा धर्म है और यही मेरा फर्ज है तुम्हारा हर फर्ज और हर धर्म मुझ से शिरू होकर मुझ पर यह खतम होता है अजे जब तुम्हारे इस परिवार ने तुम्हें ठुकरा दिया था उस वक्षिन मैंने तुम्हारा साथ दिया मेरी सामने भी मेरी डाडी थे उनक ैं लेकिर अपने प्यार की खांटे मेरी सब कुछ चुक्रा कर तुम्हारा साहते है के और आज में इस आप पहोल जरूलत है तो मुझे से जगर से बीज हे दोबर जाना चाहते हूं कौन कुम कभी तूमसे दूर था न कभी दूर हो सकता हूं उस परिवार की बहू हो कि बोलोग तुमें अपने बलकों पर बिटाएंगे में जब उन लोग कभी आपको तुमसे अलग नहीं समझा तो तुम क्यों वो अपने आपको अलग समझती हो तुम्हारे साथ हर सुख, हर दुख कवारा है लेकिन किसी दूसरे रिष्टों के साथ तुम्हारा प्यार पटे ये मुझे मन्सूर नहीं कहां जा रहे हो सुनो, सुनो अजी, आज मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाओगे निशा मेरा जाना बहुत ज़रूरी है अगर जाना इतना ही ज़रूरी है तो फिर तुम्हे आज अभी इसी वक्त वैसला करना होगा कि तुम अपने माबाप के पास चाहोगे या फिर मेरे साथ रहोगी रिष्टों का वास्ता देकर रिष्टे तोड़ना चाहती है तुम निशा तुम चाहो तो हर कतम मेरा साथ दो मैं चाहो तो फैसला तुम्हारे हाथ में है अजी हलो हलो डाडी डाडी मुझे यह से ले जाओ मुझे यह से ले जाओ मा अजी कैसी है तू पस कैसा है तू इसलिए पापा के पास छोड़ाया हूं कमाल है इतनी बड़ी खुशकबरी और तुने हम सब से चुपा के रखी चल प्रतिमा मुझे किसी की दयान मदद की जरूरत है विजय का पूर्जोका जरूर है लेकर टूटा नहीं आज विए इसमें इतनी ताकात है कि अपने युद खुद लर सके और उन्हें जीट पी सके पर पापा मेरी बात तो इसलिए चुड़ चुड़े हो गया है उनकी बातों का बुरा मत पानना भी था इसमें पापा की गलती नहीं है सब मेरी गलती है मा मुझे आज भी याद है जब पापा मुझसे नाराज हो चाते थे तो मैं चुप चाप आहिस्ते से उनकी कौद में चला जाता था पहले थोड़ दाड़ते थे लिकिन फिर बहुत प्यार करते थे कब बड़ा हुआ कब मुझ में एहम आया मुझे पता ही नहीं चला अउस दिन जब मुझे घर से जाने के लिए कहा तो मैं चला गया अगर मैं रुक कर उनके गले लग जाता तो क्या वो मुझे माफ नहीं करते कर देते थे ना मा मैरे आहनकार ने इस घर को तोड़ कर रख दिया है बर्बाद कर दिया मैंने सब कुछ सब को इतना तुक पहुचाया है तुभे भी कितना तुक पहुचाया है मां इह मुझे माफ कर तुमां प्रीस पर गिब मी तु बड़ा हो गया perdТак ये तुम देख पाते थे हैं लेकिन लेकित तुझ मी इतना बड़ा पना गया है Information मैं, मैं आज पहली बर जान पड़ी हूं, पाजे पुझे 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 क्रोध, अहंकार इनसान को विनाश के रास्ते पुड़ ले जाता है अक्सर इनसान उसी को गलत समझता है, जो उसकी सबसे ज़्यादा भलय चाता है और यह गलती करके, वो उसे खूदेता है विजे, तुम ठिक वही गलती कर रहे हो जब तक तुम एहसास हो, पश्तवा हो मुझे दर है कि कहीं, कहीं बहुत दिन ना हो जाना मैं इसलिए तुमें दुक रही हूँ तुमें कह रही हूँ कि तुम उसके सब बुरा बढ़ताओ मत करो तुम उसे उसे प्यार करो, प्यार से पेशाओ विजे तुम उसे पुरसकर ने दसकते ना सही पर कम से कम, कम से कम उसका पिरसकर तुम मत करो, प्लीज हलो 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 आप बोलते क्यों नहीं यह क्या मसा गो रहा है हलो हलो, आप बोलते क्यों नहीं कि यह क्या मसाख हो रहा है कि कौन बोल रहा है है अब को बोल रहा है है अब तक तो आप लोगों ने फैसला करी लिया होगा कि आप मेरा पैसा मुझे लौटाएंगे या में मकान की निलामी का बंदोबस शुरू कर दो ना हम इस घर की निलामी होने देंगे और ना ही बर्दाश करेंगे कि आप जैसे हलके लोग इस घर में दोबारा फोन करें मिश्टर दलाल अपनी आउकाद में रहिए आप हमारे उबर क्यों गुस्सा हो रहे है मिश्टर एजे गपूर हम तो बिजनसमैन हैं जो बोलना है जा प्रापियों के चाहिया आज तुमारे गर मेहमान बंकर नहीं आओ राजेश हां मैं तुमसे पूछने आओ जो बापा ने तुम्हें नौकरी दी क्या वो उनकी गलती थी तुम्हारी जिन्दगी सवारी क्या वो उनकी भूलती तुम्हें प्यार दिया तुम्हें इज़त क्या यह उनका अपराद था क्यूं दोगा दिया मेरे पापा को तुमने कि तुमने मेरे घर को बरबाद कर दिया कि मेरे घर का सुख्चैन चीन लिया क्यूं आजे तुम्हें इंसाफ चाहिए कोट में जाओ यहां खड़े होकर मुझ पर इल्जाम लगाने से मैं कुणेकार नहीं बचाओगा और मैंने किसी के साथ चीटिंग नहीं की और नहीं मैंने किसी के साथ धोका कि अपना दिमाग इस्वार करें एक बेवकुफ आसू बहने वाले खांदान के साथ बिजनस किया और उनसे प्रानी कावत है कि सारी खुदाई एक तरफ जोरु का भाई एक तरफ चलो मैं तुम्हें भीक में दे लिता हूं पांच दस पीस पच्चीस पचास सो करोड नहीं रुपए हाथ पहलाओ हाथ पहलाओ प्लाजिश मेले जिन्दगी में कभी किसी के सामने हाथ नहीं पहला है हम और कहीं गलती से मैंने अपना हाथ पहला दिया तो तुम्हारे लिए बहुत पुरा होगा हाथ साफ करने वाल अपने जीजा पर हाथ उटाएगा हम अजयर मैं फागलों और बेवकूफ हो ज्यादा देर तक अपने दर्वाजे पर टिकने नहीं देता हूं आँ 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 है खोल ते खोलो प्लिस टेशन देखे मेरे घर मेरे घर में गुंड़ा उसा यह वो तोड़ फॉर कर रहा है आप जल्दी से याजी यह लिखे ना रजिश विला ट्वयथ रोड खार तु आजनने हाय अख आजय हम अधके भ्या इजयnej ओदक स्थेऽखवल अग कर दो सम gesture up catch आजन भैंगे अधक कर दो दो संदूने भैंगबानивать कर्या हते दो आजे आजे रुक जाओ रुक जाओ आजे छोड़ दो इने प्रिती इसने तो हमारी जिद्दगी खराब कर दी है इसका तो छोड़ना नहीं चाहिए आजे तुम्हें मेरी कसम तुम ठीक हो किते गुंडा और जे साब गुंडा किते गया इसे गरिफ्दार कीजे इसे ने यह तोड़ फोड़ किये मुप्रीती नहीं इस्पेक्टर आप मेरा मेडेकल करवाईये और इसके उपर इतना बड़ा केस कीजे ताकि यह बेल तक पर नहीं निकल पाए तक पर नह किये तरह आप तमीज से बात कीजे मुझ से अजय कपूर मेरा नाम है पापा का नाम है विजय कपूर समझे अच्छे विजय कपूर ना पुत्तर है तो पुत्तर है हंगामा करंदी की लोट सी अब तो थाने चलने ही पूँ एने केस जो ठोक दिता है हां मुझे क्या देख चलो हां और चलने जारे हो जा वह आप हावालात में क्या कर रहे हो तुम जी इतने सेंड कर दीजिये वे काड वनु बाहर यस सर शरीफा नो जीन दोगे की रही तुसी चलो भई बाहर आजाओ तैंक यू जाब जी मैं सारी जिंदगी कभी पुलिस टेशन के सीडिया नहीं चाड़ा लेकिन तुम्हारी वज़े से गंटों मुझे उस नर्क में जा करके बैठना पड़ा यह मार धार खून खराबे से क्या मिलेका तुम्हें नहीं बता मुझे तुम्हें भगवान न करे अगर राजेश को कुछ हो जाता तो क्या तुम प्रीती को एक सफेथ हाली में देख पाते हैं सारी जिंदगी जेल की सलाकों के बीचे कड़े रहते और भुगतना पड़ता हमें किया समझते हो तुम कि यह हत्या और हत्यारों से तुमारी समस्या का समधान हो जाएगा मत भूलू हो जाए कि राजेश हमारा दामात है उसका अगर एक भी रुआ टूटा तो भुगतना हमारी प्रीती को पड़ेगा मेरे लिए तो यह बहुती आसान काम था क्योंकि इस शेहर का बड़े से बड़ा गुंड़ा जो है वह हमारे दर्वाजे को मंदिर की चौकाट समझकर आकर उसे चुंगता है मिन्ट वह यह काम पूरा हो जाता प्रीती राजेश को समझाने की कोशिश कर रही है उसे बदलने की कोशिश कर रही है हो सकता है कि कोई चवातकार हो जाए राजेश तुम मेरे पती हो तुम्हें समझाना मेरा धर्म है देखो अब भी ज्यादा देर नहीं हुई है पापा के पैसे लोटा दो उनसे माफी मांग लो मैं वादा करती हूं पापा तुम्हें पहले से भी ज्यादा मान और रिजद देंगे देखो प्रीती जब तक यह बलके तुम्हें आपनाया है यकीन मानो अगर तुमने ये भापा से मांग ले होते ऊन्सकराते हूए IO ही दएटे तंति हमें लोटाय। कि द्लॉ mask में अनु मरे दश्यादा जाओ तुम क्या चाहती ती कि मैं तो मोहारे बाप से थी तो उन्हेभा दे कर तुमने चली किह ठेगा है, मैं किसी केसाद भूका नहीं किया। जाने मेरे बिजुनस किया हैं अपना द्यमाग इस्त माल किया है। अगर यहीं पैसे मैंने किसी और से कमाय होते हैं तो तो मिनी पैसों के साथ मौज मस्तियां कर रही होती हैं तुम इन पैसों का सुक उठा थी लेकिन आज तुम मुझे इसलिए सिक्षा दे रही हो क्योंकि ये रुपए जो है मैंने तुम्हारे बाप से कमाए अगर तुम घलत ढंसे किसी के भी पैसे ले आते तो भी मैं कभी उसे नहीं चूती राजेश इस तरह से कमाया हुए रुपए चार दिन का मज़ा देते हैं और बागी जिन्देगी सिर्फ एक सजा बनकर रह जाती है प्लीज राजेश ये बैमानी के पैसे लोटा दो प्लीज प्रीटी तुम्हें कोई हक नहीं है कि मेरी मैंनत को तुम बैमानी कहो देखो तुम समय से क्या हूँ मैं तुमसे प्यार करता हूँ इसका ये मतलब नहीं कि मैं तुमारी सारी बाते सुनते रहूंगा मेरे बिसनस में तखला अजी मत करो स्टेर आड़ वेट हमारे हां कानून बनने से पहले उसकी कार्ट बना ली जाती है इस निलामी को रोकने के लिए को रश्टा नहीं है किसा मलतरा जी ऐसा नहीं हो सकता है कि हमें स्टेर मिल जाए ताकि थोड़ा वाक्त मिल जाए कुछ सोचने के लिए स्टे ओर्डर तो आप साफ समझे क्या आपको मिल गया चार चे महीने मैं तारीके बढ़वाता रहूंगा मैं कल ही अपील दार कर देता हूं यह लो अब इस गाड़ी में दोखा दे दिया कि अब आप आप वहां उस बेंच पर बैठ चाहिए मैं जरा पंचे वाल को ढूंबता हूं पस्पांच मिट में हैं आप साहब साहब आप आप हमका चीन नहीं साहब हम है रमेसर साहब इस अंडूचो का इस्टाल साहब हम आपका फाइकर के बाहर लगाते थे और का धका पेल धंदा चलता था साहब देटन आटन देटन आटन नजाने कौन ससरे की नजर लग गई साहब और फाइकरिया ही बंध हो गई साहब हम सुने हैं कि फैक्तरी तोड़कर बढ़का बील्डिंग बनी हुआ साहब करीब मजदुरन आपका पूजत है आप तो उनके माई भाफ हो साहब उनका विश्वास है कि साहब उनको भूखा मरे ना दी है जब तुम सुब लोगों का विश्वास है तुमारी प्राथना है तो फैक्टरियम से रूर बचा लिंग साहब एक्ठो बिंती है जाने से पहले है हमरे हाथ का बना एक्ठो एक्ठो सैंविच्वा खाई लिए ना साहिब नहीं रहने खा लीजिए ना पापा जब आज तक आपने कभी किसी का दिल नहीं तोड़ा तो इसका भी दिल रख लीजिए अरे भाई सब एक सैंविच बनाना उसमें तीखा जार डालना ठीक है अभी लाए साहिब और जल्दी बना देना बहुत भूख लगिए साहिब शुक्रिया लीजे ना बापा मैं तुम खाँ पापा एक पीस ले लीजे ने मुझे लेजे कि अधिए कि अधिए कि अधिए कि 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 अधिए पाब आपको याद है बच्पन में आप मुझे अपनी गोद में बढ़ा कर खाना किलाते थे बिल्कुत सादा खाना होता था मेरे चनाम की तो कोई कि अधिका बनवाया है ताकि आपके साथ आपके इस सुक का मज़ा मैं भी ले सको कि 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 यह कि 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 बच्पन से लेकि आज तक कि जब भी मैंने ठोकर खाई कि मैं किरा कि आपने मुझे संभाला कि और आज कि आज जब दुनिया से ठोकर खाकर आप लड़ खडाने लगे कि कि तो मैं आपकी लाठी कि आपका साहरा नहीं बन सकता कि कि आप मुझे अपना हाथ क्यों नहीं देते कि बापा कि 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 त… कि हुआ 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 है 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 एधर वज्जक ने पनिया इसी ने फिर से तोड़ फोड़ किये गिरफ़तार कर लीजिए इंस्पेक्टर साब आज रक्षा बंदन है और यह आदमी मुझे अपनी भेंसे राखी बनवाने नहीं दे रहा हो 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 लै सारी गल मेंनों हुण समझा गई ऑइक अब जामा दुनिया दी कोई ताकत एक प्रानू रखड़ी वाले दिन अपनी पैन नाल मिलन दो रोग नहीं जगदा और वैसे भी अलवाई अजे तक कोई कणून नहीं बनिया जो एक प्रानू अंदर कर दे क्यों तु कुछ पागलते नहीं है अजे आज की दिन हर बहन को अपने भाई से तोफ़ा मांगने का हाख होता है बोल तुझे क्या चाहिए बैन रक्षा करने के बंधन को ही रक्षा बंधन कहते हैं ना आज मैं चाहती हूं तुम मेरी रक्षा करो मुझे यहां से हमेशा के लिए अपने साथ घर ले चलो घर ले चलो मुझे चलो चलो एह हलवाई होन तेनू कोन बचाएगा ओ जद तक तेरे कार सी ओ तेनू बचानवाली टाल सी होते चली गई हूं तनू कोन बचाओ पाओ एह रभा खेर करी पापा मुझे माफ कर दीजिए मेरी एक भूल की सजा पूरे घर को मिल रही है और कैसी सजा बेटी है इधर देख़े इस तो यह तो वक्त कतकासा है कि राजेश को पैचानने में भूल सिर्फ तुमसे थोड़ी नहीं मुझसे भी हुई है तुम्हारी मां से भी हुई है परिवार के और सदस्यों से भी हुई है तुम जानती हो इंसान और भगवान में फ़र्क क्या होता है इंसान जो है वो लोगों को पैचानने में हमेशा धोका खाता है भगवान कब नहीं कहता है इसीरे तो वह भगवान है और रही बाद रिष्टों की तो इंसान रिष्टों में कभी-कभी दोका खा जाता है रिष्टा तोड़ने वाले सब कुछ खो देते हैं मेटर जोड़ने वाले आमेशा अबाद रहते हैं माबाप के लिए सबसे बड़ा सुक और सबसे बड़ी खुशी उनके पच्चे हैं आज सारा परिवार एक साथ है अब मुझसे जड़ा भागशली और और कौन हो सकते हैं अब आप चलिए भाया जल्दी से राखी बनवा लीजिए पर्मा ऐसे मौके पर किसी एक की कमी नहीं मैसूस होती नीशा की अजय अजय तुम नीशा को घर क्यों नहीं लाते हाँ भाया आज आपको नीशा को लाना ही पड़ेगा निशा मेरी सहेली है मैं भी तो देखू भावी बनने के बाद कैसी लगती है वो कि प्रिया जिश्वने पापा कि घर प describes गोर्म करने दो कि अभू अपने पापा के घर जितने आराम से हैं ने उसने ज्यादा आराम मुसे देंगे क्या बात की दीथीने वाफ दिल खुश हो गया जब मेरे जैसा निंठला काम धाम त्याकर घर में रह सकता है तो क्या हमारे घर की बाउगर में नहीं आ सकती और फिर हमें निशा की गोदभराई भी तो करनी है मां हमारा सबसे पहला फ़र्ज है कि हम अपनी घर की रक्षा करें गोदभराई तो होती रहेगी अजय मगर तुम ऐसा क्यों कहते हो माना कि इस वक्त हम लोग बुरे वक्त के बादलों में गिरे हैं पर रस्में तो हम निभाएंगे ना वरी बाद में जो शानों शौकत से दिवाली नहीं मना सकता वो भी अपने दर्वाजे बदो चार दिये जलाता है देख अब मैं तरी ए अगर एक शर्त पर तुम्हें इन कावजात पर दस्तख़त करने होंगे डिवोस अब उसे मेरे साथ मेरे घर बीज़तीजी जीए यह पेपर्स मैं निशा के साथ आपको लटा दूंगा निशा मेरी तुमसे एक रिक्वेस्ट है हमारे बीच जो हालात हैं प्लीज मेरे घरवालों को मत बताना ओकी हुआ हुआ है हुआ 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 है आपको देखें कभी अपने घर को देखें हम अपके आने से घर में कितनी रालग है आपको देखें कभी अपने घर को देखें हम हम खुश खुवे, हम खुश खुवे, हम खुश खुवे हम खुश खुवे, हम खुश खुवे, हम खुश खुवे कितने सुने सुने थे दिन कैसे मैं बताओं कैसे है गुजारे मैंने वो जुदाई के दिन तेरे लट आने से घर में कितनी रोनक है आपको देखें कभी अपने घर को देखें हम हमई खुषो वे हम खुशववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव तूने जो बुला, मैं तो चलिया, खुए जिंदरी में गई ऐसा लगना है, साथी तुझे पागे मुझको हर खुशी में गई फासले मिचाने से, घर में कितनी रानक है आपको देखें कवं, अपने घर को देखें हुम हम मुझको हुष खुए हम मुझको हुष खुए हम खशशशबे elastic हम खोशशशबे हम खशशशबे आखों में खुशी के आशू भर आए रोके ना रुके बह गए बोलू मैं क्या बोलू कहना जो मुझे था आशू मेरे वो कह गए देखों मुश्कुराने से घर में कितनी रोनक है आपको देखे कभी अपने घर को देखे हम आपके आने से घर में कितनी रोनक है आपको देखे कभी अपने घर को देखे हम हम खुश हुश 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 हु हम कुछ भूए हम कुछ भूए हम कुछ भूए हम कुछ भूए मैं हर घम से लूँगी हर कमी बरदाश कर लूँगी पर तुम से अलग नहीं रहना चाहती है जे मुझे नहीं जाना है मैं यही तुम्हारे पास तुम्हारे साथ रहना चाहती हूं हमने कभी हाथ में हाथ लेकर साथ जिन्दगी निबाने का वादा किया था और आज साथ चुड़ा कर तुम हमेशा के लिए चली जाओगी अजे मैं तुम से कुछ मांगना चाहती हूँ जांगता हूँ इलो ये क्या है डिवोस पीपल्स तलाक पापा तुम्हारा इंतिजार कर रहे है नीचे आजाओ डादी डादी मुझे गर ले चलो डादी मां बठाओ मुझे गर ले चलो हाँ बठाओ अलो जी मैं अड़ोगेट मलोत्रा बोल रहा हूँ हाँ बोली अंकल स्टे ओडर का क्या हुआ आम सॉरी मिस्टर अजे कबो अदालत ने स्टे ओडर खारिच कर दिया ओ नौ स्टे ओडर के वारे में मिस्टर मलोत्रा ने क्या काम पापा नामनसुर हो गया जलो गफरानी की कोई बात नहीं है आज है कल में ब्रीज लिंडन से आ रहा है उसकी आती पैसे का बंदो हो जाया तो उसके ऑफिस फोन करते रहे ना ये पता लगाने के लिए कि वो कब आपस लोड़ा पापा अगर ब्रीज अंकल सही वक पनाए तो तो हम क्या करेंगे तो फिर तुम्हें मेरे साथ एक जगह चलना होगा दोस्तों मैं आप लोगों के सामने हाथ जोड़कर कुछ कहने आया हूं मैंने फैक्टरी बचाने की जितनी मुझ में हिम्मत थी, ताकत थी, कोशिश की लेकिन मुझे लगता है कि मैं फैक्टरी नहीं बचा सको मैं तो चाहता हूं कि जो रिष्टा आपके और हमारे वीच बना था वो सारी जिंदगी बना रहे इसलिए हो सके तु मुझे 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 भाफ कर देची पापा प्रिज अंकल ने क्या खा गया वो इसी शेहर में है लेकिन हमारी फैमिली के लिए वो लंडन में बैठे पापा ने एक बिजनसमैन से दोस्ती की और उसने दोस्ती का बिजनस किया यह बात पापा तक ना पहुंचे तो अच्छा है यह आखरी भरोसा था पापा का पापा क एसका सद्मयोंने बरताश नहीं होगा अब क्या होगा बहिया अब क्या होगा तुम संभालो अपने अब को मुझे बारोसा दिखा जाएगा मार्सा, पिछ्रे दो बैरस का नीमने, वे लोग बुखे बर रहे हैं, हम अगरे मिशन्दकार वे जोरे, वरा सामजे कराओं लेज़ आपर जाकर रोद अंडरी नीतारू पिता है, लग जाता है, आई याशी करता है, इसको तोलो बादी माओ हम इसे होच्ज पिती सब्सक्राव और म मारी हैं, हम अपता है! हुआ याशी जाओ है अगरी बंदोने मारी लोग पार्पकराण होने हें हरीसंग हारीसेंग, जाओ इन मजदूर और उनके परिवारों का दुख बाटने की कोशिश करो सुख बाटने से बढ़ता है दुख अपनाने से दुख कम होता है चाओ इन लोगों को राहत दो जाओ अरिसे राजय भाबू आपने मेरी जान बचाए है क्यों इस मुझिरम के छोले में बिन मांगे दया की भेट चड़ा रहे हैं हाप क्यों इन मजदूरों के दिल में मेरे लिए जगह बना रहे हैं आप क्यों साव आप नहीं जानते मैं जान पूचके राप से फैक्टरी पे उलचाता आप से बार भार माफी बगवा कर आपको चलील किया था मैंने लेकिन मैं हवेशा से नहीं था एक टैम था कि अज़ में मालिक के अपने घा.' कि मैं जाता था कि अमारे बालिक दे अवारे लिएम के अक्या लिए नहीं किया जहिए पैपने के लिए कप्ड़ेगा हु NEW भ carboh-णोप नहीं के लिए मौर अब हमारे मालिक देड़ के लिए मैं नहीं चुलिए सांप मैं पूलिए मैं चुलिए कि जब शेमें ब़रे फैक्टरी में यप नहीं चल कि और गर्रेक्वासीन अजनेगी अओस्तब हम अजने करेंगे नहीं च्छल सिर्चेन सांप अग्डाँ किरिए साम में अपने मालिक के साथ करता ही आज के बाद कभी कोई मालिक अपने मस्दूर परोसा नी करेगा और कभी कोई मस्दूर अपने लिड़र परोसा नी करेगा क्योंकि पिट पर लात मरने वाले को माप किया जा सकता है सा लेकिन हरी सिंग तो मरने तो अपने मज़ूर बाईयों के पेट पेला तुमारे साथ मैंने वो गुला किया है जिसकी सदा इन लोगों के परिवार वाले मुखसरे है क्योंकि इस बूल गया था साथ कि मालिक के गर में अन्देरा करके कुछ नहीं म्यानि कुछ मालिक के गर में किसी मज़ूर के गर में रौश्ड़ी के रहाओ मुझे आलो कि अपने अपको तुम्हें अपने गल्ती का एसास हुआ पस इतना ही काफिया थे सब प्राइशित करूंगा अब लोग सब अपनी जान पेखें जाएंगे लेकिन अपने मालिक के ओपर आज नहीं आने देंगे साथ साथ यह बाजी हमार चुके हैं लेकिन इस जंग ने जीत हमारी योगी बहुत देर हो चुकी है हरी सिंग बहुत देर हो चुकी है हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि इतने सारे पैसे जमा कर सके अब नहीं हमारा वो घर बचेगा ना यह फैक्टरी साफ मैं इनकी पत्नी हो एक और अपने पती के जीते जी उसका मंगल सुत्र कभी नहीं उतारती यह मंगल सुत्र नहीं यह एक और का विश्वास है और आज इसी विश्वास की ताकत पर यह मंगल की भावनाओं की गदर करता हूं लेकिन सचाई यह है कि इन सब चीज़ों से इतने पैसे नहीं जबाऊ सकते हैं कि अगर साफ है यह अवारे घर कि आपके साब कि यह चार हजार घर आपके लिए साब कि साब आप इन्हें गिर्वी रखिये साब लेकिन अपने घर और हमारी पैक्ट्री को बचा लीजे साब साब हमारे कल हमारे सपने हमारा भविश्य आपके साथ है सब एक आवाज में बोलो साब हम आपके साथ है आपके साथ है अगर आप लोग की प्रात्ना आप लोग का त्याग और आप लोग का आशिरवाद मेरे साथ हो तो हम यह जंग जरूर जीतेंगे यह भूके नंगे टके टके के वरकस दान दे रहे हैं विकारियों से भीक ली जा रही है और उनके दम पर यह बंगला और फैक्टरी खरीदेंगे बंगले की निलामी पर आप लोग मेरी तरफ से बोली लगाएंगे और जहां तक रहा फैक्टरी का सवार स्टार इंवेस्पन से आम उसे कुछ और दाम पर खरीदेंगे एकुल पार्टनर्स दन दन राजे सहाब दन बिना सोचे समझे निलामी में बोली लगाने के लिए तुमने टिपोजिट जमा करा दिया तुम क्या समझते और राजेश को एक असर चोड़ेगा और ये बागी के रुपए आएंगे कहां से पापा राजेश भले चाहे जितन और हमारी तरफ से बोली मामा जी लगाएंगे तार इंवेस्टमेंट कंपनी के पास ये कपूर विला पच्चास करोड रुपे में गिरवी रखा गया है वाह और ये जेब में नहीं लगता और पान खाए करकत्ता बोली तो मैं बोलता जाओंगा लेकन इतना रुपया कहा ह मामा जी अपरी तरफ से बोली रुकने नीची ये बस बॉलता जाओंगे ज़्यूरी और दूसरी ओर है वरकर्स गूक और के मुताबिक बोली पचास करोड रुपय के ऊपर लगानी है सिक्ज़े जोली करोड दर एक शड़ कोर्ँ एक एक्यासी करोर एक करोड रूपया जादा की बोली लगाई है दो नवे करोड के दो iqyan1 करोड से और चरोड की बोली लगए है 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 चा सब सो करोड सो करोड है लगता है तो चुटल आप लोग अपनी सासे ठाम लीजिए निलामी लगता है खत्म हो चुकी है 100 करोर एक, 100 करोर दो, 100 करोर… 100, 25 करोर 125 करोर, यहुई न मर्द वादिभान, 125 करोर अनर, stop it, 125 करोर रहो हा तु पेचे हट जाओ 125 करोर है, है कोई आरू भर बोलने वाला, कोई है 125 करोर एक कि एक सो पचीस करोर दो कि एक सो पचीस करोर दीज जोल्ड जानते हैं आप कि इन काखजादों पर सिगनेचर कर रहे हैं मकान के काखजातों पर जी नहीं यह आप गवर्मेंट को अंडर्टेकिंग दे रहे हैं अगर दो दिन के अंदर एक सो पचीस करोर रुपय आप जमा नहीं करवाते तो आपकी डिपोजिट भी जब्थ हो जाएगी यह दो पल की जीत कोई मायने नहीं रखती है यह तो उससे भी बड़ी बेज़ती है जब अदालत हमारी डिपोजिट कीवी रखम को जब्थ कर लेगा तो सारी दुनिया हसेगी हम पर पापा अप मेरा भरुसे कीजिए मैं सारा बंदो बस कर लूंगा देखो अजय रुपय आएंगे पापा जो पर आएंगे हम नाए है शेहर में हमको गर लग लो परसों की पैस दिल पर पलबर में तो पुझा लो दीवानो मस दानो जड़ा हमको परचानो ए घुंद में से फिला मिले की ऐसी असी जवानी आईए हमसे मुलावकात की जिए दिल में जो आए वही बहुत की जिए आईए हमसे मुलावकात की जिए आईए हमसे मुलावकात की जिए सीने में देखे हरका सगर्द दिल बेन अराद करके मैं भूब यार जाओ ना एसे वाने हजार करके मुका निकलन जाए सरम गई इंदिजार करके एक बार देख तो लो जरासा तुम हम से त्यार करके हे हे जब भी जहां भी चाहों हमको मही पुला लो हम जिन्ददी के सारे मिलके सनम फुला लो दीवानों मस्तानों सुरवं को पेचानों है ढूंदने से बिना मिलेगी ऐसी अमी जवामी आई ये हम से गुलाखात कीजिये दिल में जो आए वही बात कीजिये कीजिये ना आई ये लो आए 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 लो कि आपकी प्यास चेहरे का नूर होटो का रंग दे दे जुल से यकाली डानों कि लाली ये नोरा रंग दे दे मैंके गुलाम जैसा शबात तहली बहार दे दे रंगी नरात पल भर कासात सारा खुमार दे दे हे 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 हुयों सभी है नाजुक बाहों में तुम उठालो खुशबू हमारे दन की सासों में तुम पसालो दीवों लो मस्ता लो जरहं को पेचालो कहीं धुंदनी से बिना मिलेगी असे अजीजवानी आएए हमसे मुलाखात कीजिए दिल में जो आए वही बात कीजिए अबस्ता लो आएए हमसे अजीज़ गुशब। झाल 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 हलो हलो पुलीस टेशन देखें मेरे घर पर हमला हुआ है मैं राजिश्पुरोहित ओपाई सुना ही नहीं दे रहा है उच्छी बोल का के उच्छी बोल हलो हलो ओ मैंनू लगदा है लैन कराब है हां ओई सुनू एत्या बड़ा ही घटी आदिमी आगा है हां हुण गंटी बज विल्कुल ना चूग टेलिफून नू चक्कन दे फटे पबिक नी हो दे मार खाण दे हरामिनू ताजी अधि आजी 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 अजान के अधिश्पून नू ने और अजी आजान मुझे बाफ कर तो तुम्हें परीदि परीदिन का वास्तर मुझे बाफ कर तो और एथो ह आप एक बच्चे के बाप बन गये हैं, अफादरों कमसारों आप, आप, लीजा है, यह क्या कर रहladı, नीचे रहो मेरे बच्चे को बो हो रहा है, तुम्हे अपन बच्चे की रोने की आवास उनाई थी, लेकिन उस बच्ची की जिसक्या नहीं सुनी, तुमने आप, पढ़ा करें कंदूने कि अब तुम्हारा कोई हग नहीं है इस बच्चे पर क्योंकि तो मुझे तलाग दे चुके हो मैंने तुम्हें तलाग तुम्हारी मर्जी से दिया है जूट जूट यसाओ नहीं कर सकते हैं और हां है कि अगर इस फैसले में तुम शामिल नहीं थी तो तुम जब मर्जी चाओ घर आ सकती हो कि आर इस बच्चे बाफ ने के नाते मैं इसे ने साथ लेजा रहा हूं कहां नी जा रहो मेरे बच्चे को मेरे बच्चे को मत ले जा रहा है कोई से रोपता क्यों नहीं को अजे एक बच्चे को इतनी मां से अलग करना बहुत बड़ा पाप होता है मैं तुमारी हाठ चोड़ती हूँ अजे मेरे बच्चे को मत ले जाओ अगर मेरे बच्चे को मत ले जाओ तुम्हें इस बच्चे के जुदाओने पर जो सिर्फ एक दिन का है तुमने कभी सोचा है उन माबाप का क्या होता जिनकी संतान को तुम चीनने की कोशिश कर रही थी जिन्होंने पचीश साल उसे पाल पोस्कर बड़ा किया उसकी परवरिश की उसे अपना सपना अपना अर्मान बनाया अगर वो बच्चा उनसे अलग हो जाता तो क्या है वो नहीं मर जाते हैं कि अधसर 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 सब्चान लूग मुझे मुझे जां से बारतेंगे शव वह वकर लोग आपकी कहने से वापस लोट जाएगे सब मैं अपनी जिद्धी की भीक पांगता हूँ सब मैं आपका दामाद हूँ सब मैंने आपकी बेटी से शादी किया सर तुम्हारा मुझ से क्या रिष्टा है ये मझे बताने की कोई जरूरत नहीं है आजिश क्योंकि तुम इस घर में रिष्टा निवाने नहीं आए थे तुम बिस्नस कर में आए थे बिस्नस जनते हो बिस्नस्मेन को मत है बिस्नस्मेन वो हता है जो पूरी मांदारी के साथ अपने वक्त अपने हुनर अपनी कबलियत का सौधा करने के बाद मुआज़क मत तुम बिस्नसमेन नही हो तुम एक मौका परस्त इंसान हो जिसने अपनी महत्वा कांग्शाओं को अपनी एम्बिशन्स को एक चलाकी का नकाब पहना कर रिष्टों की आड में लोगों को धोका दिया तुम एक जीठों ता कांग मैं अपनी प्लड़ी परसाइट और तुम मुझे दोका सिर्फ इसलिए दे पाई कि मैंने तुम पर विश्वास किया विश्वास और तुमने उसी विश्वास की नीव में जहर डाल दिया जमीन पर रिंगने वाला सांप दो इस जानों को भी कभी कभी जोड़ देता लेकिन तुम आस्तीन में बनने वाले वो साथ हो जिसमें किसी को नहीं बख्ष तुमने मेरे साथ सांप सीड़ी का केल केला है जब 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 जहां जहां तुम्हें मौका मिला तुम सीड़ी पर चरते गए और उन लोगों की जिंदीगी को तुमने बर्बाद कर दिया है जिन्होंने तुम पर भरोसा किया थे लेकन तुम भूल गए हैं कि निन्यानवे की संख्या पर एक ऐसा साप बठा है जिसके काटने से खिलाडी इतने नीचे गिर जाता है कि फिर उसके पास वापस उपर उठने की कोई कुछाइश नहीं रहती तुमारी पढ़ाय लिखाई का हुई है किस कहानी में तुमने पढ़ा है कि बदी की जीत जो है वो नेकी पर खोती है ऐसे कोई कहानी नहीं है तो फिर तुमने यह कैसे सोच लिया कि इस कहानी का अंजाम जो है वो अलक होगा इसका रोख तुम पदल पाओगे एक नया उपर न्यास लिख पाओगे कैसे सोच लिया तुम मिस्टर राजिश पुरोहित अब मैं तुम्हें समझाओंगा कि बिजनस किसे किया जाता है अब तुम अपनी आवाज में बोलोगे क्या दाम है तुम्हारी जान का क्या मूल है उसका लाक दस लाक करोड़ पचास करोड़ इसका जवाब देनी के लिए तुम्हारे पास वक्त सिर्फ तब तक है जब तक की कि उस दर्वाजे को वरकर तोड़कर यहां नहीं आजाते हैं कोई जल्दी नहीं है मैं यहां बिल्कुल इत्मेनान से बैठा हूं लेकिन अपनी जान की कीमत है तुम्हें अपनी आवाज में देनी होगे सो टेक यटा है की तुम्हें बैठा हूं की तुम्हें वहां बैठा हूं अज्यों पिंदे! झाल झाल, झाल झाल, झाल! एक बहोगा पहा लगो उन्हाव नहा लगो मैं सब कुछ लादादुगा, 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 मैं सब कुछ लादादुग दाएंकल मैं बिन मा की पली और बड़ी हुई इसलिए मा मैं जानती नहीं थी कि एक बहु का सारा संसार तो अपने ससुराल में होता है मुझे पेटी समझ कर माफ कर दीजिए बस बस सुरी से देखो बेटे जिन्दगी में कुछ रिष्टे ऐसे होते हैं जहां इनसान को माफ करना पड़ता है और जहां तक मेरा ख्याल है मेरी तरह इस परिवार का हर सुदे से तुमें ख्रमा कर देगा कुमा कुमा मा प्रीति काए यह आपके लिए राजेश मेरे परिवार ने भले तुमें शमा कर दिया हो पर मैं तुम्हें माफ नहीं करूंगी क्योंकि तुम्हारी वजह से मेरे परिवार को सिर्फ दुख और परिशानिया उठानी बड़ी जिस दिन कोई भी बेटी तुम जैसे पती को माफ कर देगी तुम वापस लॉटा ना एक मिनिट रोपना चारा जिन्दगी और कुछ नहीं सिर्फ एक रिष्टा है जो इन रिष्टों को तोड़ देता है वो अपनों तक को खो देता है और जो इन रिष्टों को निफा लेता है इनसान तो क्या भगवान को भी पालेता है